हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज का वीडियो बहुत ही खास वीडियो होने वाला है जिसमें हमारी चल रही है Queue की सीरीज और आज हम उससे रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाले हैं जिससे हमारे जो Queue के रिलेटेड कॉन्सेप्ट हैं वो और भी बाप लेवल चले जाए। तो चलो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक शुभ काम, वीडियो को लाइक कर दीजिए। 500 लाइक का काउंट है और एक प्यारा सा कमेंट प्लीज ड्रॉप कर दो, लिख दो चमक रहा है। फर्स्ट प्रॉब्लम को रीड करते हैं। क्या कह रहा है? Print all element in queue. मुझे एक Queue दे रखी है, हाँ जी भैया, और वो कह रहा है इस Queue में जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबको प्रिंट करवा के दिखा दो। तो मैं कैसे प्रिंट करा सकता हूं बताइए? मैं एक एक करके कर सकता हूं क्योंकि मुझे पता है अगर Queue से मुझे एलिमेंट बाहर निकाल ले तो मैं कहां से निकालता हूं भैया? स्टार्टिंग से। क्लियर? हाँ जी भैया, यही करता हूं। हाँ जी भैया, तो पहले मैंने देखा टू को, किसको? टू को। तो टू को मैंने प्रिंट करवा दिया, फिर मैंने टू को बाहर निकाल दिया, फिर देखा मैंने फोर, तो फोर को प्रिंट करा दिया और फोर को पॉप कर दिया। फिर देखा मैंने सिक्स, सिक्स को मैंने प्रिंट करवा दिया और उसको पॉप कर दिया। फिर देखा मैंने थ्री और फिर लास्ट में देखा मैंने फाइव और उसको भी मैंने प्रिंट करा दिया। तो इस तरीके से मैं प्रिंट करवा सकता हूं इजीली। क्लियर? हाँ जी भैया। तो इसका लॉजिक क्या होगा? लॉजिक क्या होगा? मुझे पता है इनिशियली इसमें ऐसे करके एलिमेंट्स प्रेजेंट है, तो मैं लिख सकता हूं कि जब तक मेरी Queue खाली ना हो जाए, लिख सकता हूं ये? हाँ जी भैया लिख सकते हैं। सी आउट किसको प्रिंट करना है? जो Queue के फ्रंट में रखा हुआ है, और Queue डॉट पॉप, और उसके बाद उसे पॉप कर दीजिए। क्लियर है ये? अगर इसको मैं Queue बोलूं, हाँ जी भैया, तो इसने देखा फ्रंट में क्या लिखा हुआ है? टू लिखा हुआ है, तो टू प्रिंट हो गया और उसके बाद वो पॉप हो गया। फिर उसने देखा अगला क्या लिखा हुआ है? फोर, ठीक है, उसने उसको प्रिंट करा और उसको पॉप कर दिया। फिर क्या लिखा हुआ है? सिक्स, प्रिंट करा पॉप कर दिया। थ्री देखा फ्रंट में रखा हुआ है, क्या करा? प्रिंट करा पॉप कर दिया, प्रिंट करा पॉप कर दिया। और इस तरीके से मैं इनको प्रिंट करवा सकता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मान लीजिए इसी प्रॉब्लम में एक और चीज, एक और लेयर एडअप कर दे। वो कहे आपको कि जब मैं इनको प्रिंट करवा दूं, ठीक है, तो उसके बाद ये जो एलिमेंट्स है ये Queue के अंदर प्रेजेंट रहे। तो मैं ये टू फोर सिक्स थ्री फाइव लिख रहा हूं ना, ये Queue के अंदर स्टिल प्रेजेंट रहे, तो फिर मैं कैसे करूंगा? बोलने का मतलब क्या है, मैंने टू को प्रिंट करा दिया, फोर को करा दिया, सिक्स को करा दिया, थ्री को करा दिया, फाइव को करा दिया। क्लियर? प्रिंट कराने के बाद ये सारे एलिमेंट यहां प्रेजेंट होने चाहिए। तो कैसे कर सकता हूं? इसका भी आसान तरीका है। मैं क्या कर सकता हूं, इनको किसी एक डेटा स्ट्रक्चर के अंदर स्टोर करा सकता हूं। हाँ जी भैया, जैसे मैंने यहां पे देखा टू देखा मैंने, ठीक है, फ्रंट में टू रखा हुआ है, तो मैंने टू को यहां स्टोर करा दिया, उसको प्रिंट भी करा दिया, ठीक, हाँ जी। फिर मैंने फोर देखा, फोर को स्टोर करा दिया और प्रिंट भी करा दिया।
फिर मैंने सिक्स देखा, सिक्स को मैंने स्टोर भी करा दिया, प्रिंट भी करा दिया। और फिर मैंने देखा थ्री, थ्री को मैंने स्टोर भी करा दिया, प्रिंट भी करा दिया। और फिर मैंने देखा फाइव, तो उसको मैंने प्रिंट भी करा दिया और स्टोर भी करा दिया। इस तरीके से। क्लियर है? हाँ जी भैया। और उसके बाद मुझे क्या करना है, इस एरे के अंदर जो भी एलिमेंट्स हैं उन्हें Queue के अंदर डाल दीजिए। तो सबसे पहले मैं टू को डालूंगा, फिर फोर को, फिर सिक्स को, फिर थ्री को और फिर फाइव को। क्लियर है? हाँ जी भैया। तो इस कोड में छोटा सा एक चेंज मुझे करना पड़ेगा कि वेक्टर इंटीजर एक आंसर ले लूंगा, हाँ जी भैया, जिसके अंदर मैं स्टोर करा रहूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया। इस लाइन को हटा देते हैं। तो देखो प्रिंट मैंने करा दिया और उसको स्टोर भी करा देते हैं। Answer dot push back queue dot front. Clear ये पॉइंट? हाँ जी भैया। और उसके बाद उसे पॉप कर दो। और उसके बाद जब मेरे पास वेक्टर है, वेक्टर के सारे एलिमेंट्स को इसके अंदर डाल दो। तो वही मैं यहां पे करने वाला हूं कि for I equal to zero से i less than answer dot size i plus plus. Clear? Queue dot push, push करता हूं ना मैं, हाँ जी भैया। किसको पुश करना है? जो मेरा ये आंसर ऑफ आई है। इस तरीके से करा सकता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। अब अगर मैं इसकी बात करूं, इसमें मैं एक एक्स्ट्रा स्टोरेज यूज कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं? एक्स्ट्रा स्टोरेज यूज कर रहा हूं। तो इसकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी ऑर्डर ऑफ एन हो जाएगी, हो जाएगी नहीं हो जाएगी? हाँ जी भैया। वो कह रहा है कि आपको ये जो एक्स्ट्रा एरिया आप ले रहे हो ये भी यूज नहीं करना, इसको आपको order of one space complexity में सॉल्व करना है। फिर कैसे करोगे? अच्छा भैया फिर कैसे करेंगे? अगर वो कह रहा है इसको यूज नहीं करना, मुझे प्रिंट भी कराना है और वो सारे एलिमेंट यहां भी प्रेजेंट होने चाहिए, कैसे कर सकते हैं? अच्छा भैया ये तो बहुत ही टफ बन गया। मैंने कहा टफ नहीं है, इजी है। तो देखो मैं क्या कर सकता हूं, एक चीज अगर मैं ध्यान दूं तो इसके अंदर कितने एलिमेंट प्रेजेंट है, साइज क्या है इसका भैया पांच है। क्लियर? हाँ जी भैया मुझे पता है मुझे पांच एलिमेंट्स को प्रिंट करना है, कितने? पांच को। ठीक, तो मान लो सबसे पहले मैंने क्या देखा, टू देखा, तो टू को मैंने प्रिंट करा दिया। क्लियर? हाँ जी भैया। और उसके बाद इस टू को हटा दिया और इसको पीछे लगा दिया, इस यहां पीछे ऐसे करके हो गया मान लो। क्लियर? और साइज को एक से डिक्रीज कर दिया कि अब मुझे चार और एलिमेंट प्रिंट कराने। फिर मैंने फोर देखा, फोर को मैंने प्रिंट करा दिया और फिर इसको पीछे डाल दिया और साइज को डिक्रीज। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर मैंने सिक्स देखा, सिक्स को भी मैंने पहले क्या कराया, प्रिंट कराया, हाँ जी भैया, और पीछे डाल दिया इसके, मान लो ऐसे। क्लियर? हाँ जी भैया। साइज कितना है, अभी दो एलिमेंट्स और प्रिंट करने। फिर ये देखा थ्री, थ्री को मैंने क्या करा, प्रिंट करा दिया, यहां से मैंने पॉप करके उसे पीछे डाल दिया। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर लास्ट क्या दिखा मुझे, फाइव दिखा, फाइव को मैंने प्रिंट करा दिया, हाँ जी भैया, इसको हटा के पीछे डाल दिया। क्लियर? हाँ जी भैया। और अब मेरे ये जो दिख रहा है Queue, इसमें।
फाइव प्रेजेंट है, हाँ जी भैया, और ये बन चुका है जीरो। तो पांच एलिमेंट मुझे प्रिंट करने थे, वो मैं करवा चुका हूं और इस तरीके से मैंने अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व किया। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मुझे क्या करना है, एलिमेंट को प्रिंट कराओ और उसे उठा के पीछे डाल दो। बस इनिशियली में देख लो कि आपके एरे का साइज कितने एलिमेंट्स आपको प्रिंट करने हैं। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया। अच्छा नहीं वाला कॉन्सेप्ट? हाँ जी भैया। तो ये तो पूरा डिलीट हो गया। अब इसको कैसे करेंगे, मान लो साइज तो नहीं लूंगा, यहां पे ले लेता हूं एक integer n equal to Q dot size, कि इतने एलिमेंट्स को मुझे प्रिंट कराना है, ठीक। हाँ जी भैया, तो यहां पे लिख देता हूं वाइल एन माइनस माइनस। तो मैं क्या कर सकता हूं, सी आउट Queue का फ्रंट जो फ्रंट में रखा है उसे प्रिंट करा दो। हाँ जी भैया। फिर क्या बोल सकता हूं, Queue डॉट पुश, Queue के अंदर पुश कर दो। किसको पुश करना है, जो Queue के फ्रंट में रखा हुआ है। क्लियर? हाँ जी भैया, मैंने देखा नहीं टू सबसे फ्रंट में रखा हुआ है, तो इसी को पुश कर दो। क्लियर? और उसके बाद Queue से पॉप कर दो इस तरीके से। I hope आपको क्लियर होगा। और अब मैं ये प्रोसेस अगर रिपीट करता जाऊंगा तो सारे के सारे प्रिंट हो जाएंगे और लास्ट में मेरा जो Queue है उसके अंदर यही एलिमेंट प्रेजेंट रहेंगे। बताओ चमका नहीं चमका? हाँ जी भैया चमका। इजी था? हाँ जी भैया इजी था। तो मैंने एक कांस्टेंट मेमोरी में भी इसको प्रिंट करवाना सीख लिया है। तो चलो इसको इंप्लीमेंट करके देखते हैं। चलो हम अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं जिसमें मुझे सारे एलिमेंट Queue के प्रिंट करवाने हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लूंगा एक Queue को, इंटीजर Queue, ठीक है। हाँ जी भैया, Queue के अंदर कुछ एलिमेंट्स पुश कर देते हैं, फाइव, ऐसी चार पांच वैल्यूज प्रिंट कर देता हूं। ये हो चुकी है सारी पुश। हाँ जी, फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव। ओके, अब इन वैल्यूज को मुझे क्या कराना है, प्रिंट कराना है। वैल्यू प्रिंट करवाओ। कैसे करवाऊंगा? मैंने कहा सबसे पहले चेक कर लो साइज को, Q डॉट साइज मैंने नोट डाउन करके रख लिया। हाँ जी भैया, अब लिख दूंगा वाइल एन माइनस माइनस। इससे मुझे क्या पता चल चुका है कि कितनी वैल्यूज को मुझे प्रिंट करवाना है। तो सबसे पहले सी आउट Queue का जो फ्रंट है उसे प्रिंट करवा दो और स्पेस मैं दे देता हूं इस तरीके से। क्लियर? हाँ जी भैया। Queue डॉट पुश, किसको पुश करना है, जो Queue के फ्रंट में रखा गया है, और Queue से उसे पॉप आउट कर लो। क्लियर? हाँ जी भैया। इसको रन करते हैं तो देखो हमारे पांच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस सब कुछ प्रिंट हो चुका है और अभी भी ये जो एलिमेंट्स है इसके अंदर प्रेजेंट है। कैसे प्रेजेंट है वो कैसे पता चलेगा, आप साइज प्रिंट करा लो। इसके बाद ये देखो तो पांच मेरा आंसर आ चुका है, साइज प्रिंट हो चुका है, पांच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, और ये इसका साइज हो गया। आई होप आपको क्लियर होगा ये कोड। चलो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। अब हम आते हैं अपनी सेकंड प्रॉब्लम में। सेकंड प्रॉब्लम क्या कह रही है, Queue Reversal. एक Queue मुझे दे रखी है और कह रहा है कि इसके सारे एलिमेंट्स को रिवर्स कर दो, ठीक है। Queue के अंदर जो भी एलिमेंट है इसे रिवर्स कर दो, मतलब Queue के अंदर कुछ ऐसा दिखना चाहिए। तो क्या मैं इसको रिवर्स कर सकता हूं, क्या मैं इसको रिवर्स कर सकता हूं ऐसे करके nine eight eleven seven three? क्या करना पड़ेगा भैया, एक काम कर सकते हैं, क्या कर, कर सकते हैं कि मैं एक एक करके इन सारे एलिमेंट्स को बाहर निकालता हूं, यही कर सकता हूं। मैंने थ्री को निकाल दिया, फिर मैंने सेवन को निकाल दिया, हाँ जी भैया, फिर भैया मैंने इलेवन को निकाल दिया, हाँ जी भैया, फिर मैंने एट को निकाल दिया, हाँ जी भैया, और फिर लास्ट में मैंने नाइन को निकाल दिया, इस तरीके से। क्लियर? हाँ जी भैया। और इनको मैंने किसके अंदर स्टोर करा रखा है, एक एरे के अंदर। क्लियर? हाँ जी। अब मैं पीछे से एलिमेंट डालना स्टार्ट करूंगा। सबसे पहले इस नाइन को डालूंगा, फिर इस एट को डालूंगा, फिर इस इलेवन को डालूंगा, फिर सेवन को डालूंगा और फिर थ्री को डालूंगा। इस तरीके से इसको एग्जीक्यूट करवा दूंगा। सिंपल है। हाँ जी भैया, रिवर्स करना था मुझे सिंपल सा इसे, और मैं इस तरीके से इसको एग्जीक्यूट करवा सकता हूं। एक एक करके एलिमेंट बाहर निकालो, ठीक है, और पीछे से ट्रेवर्स कर दो। क्लियर? क्या रिवर्स करने का हमारे पास इससे बेटर तरीका है? हमने स्टैक पढ़ा था, हाँ जी भैया पढ़ा था पिछले कॉन्सेप्ट, हाँ जी भैया। अगर मैं यही एलिमेंट को अगर स्टैक के अंदर डाल देता, स्टैक के अंदर three seven eleven eight nine, stack भी तो पढ़ा था हमने, हाँ जी भैया। तो मैं क्या करता, थ्री को स्टैक के अंदर डाल दिया, फिर सेवन को डाल दिया, फिर इलेवन को, फिर एट को और फिर नाइन को। कर सकता नहीं कर सकता था? हाँ जी भैया। अब क्या करना है, अब स्टैक को खाली कर दो। किसको? स्टैक को। तो स्टैक में अगर ऐसे करके एलिमेंट जाते तो रिवर्स में बाहर निकलते हैं, तो ये रिवर्स ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो पहले मैंने नाइन को निकाला, फिर एट को, फिर इलेवन को, फिर सेवन को और फिर थ्री को। और ये प्रोसेस कब तक चलेगी? जब तक मेरा स्टैक खत्म नहीं हो जाता। कोई दिक्कत है? नहीं भैया। मैंने क्या बोला, देखो मान लो सबसे ऊपर देखा मैंने नाइन, तो नाइन को मैंने Queue के अंदर पुश कर दिया। फिर ऊपर देखा मैंने एट, तो एट मैंने Queue के अंदर पुश कर दिया। फिर टॉप पे देखा मैंने इलेवन, इलेवन को मैंने इसके अंदर पुश कर दिया। फिर देखा मैंने सेवन, तो सेवन को मैंने यहां पुश कर दिया। फिर देखा मैंने थ्री, तो मैंने थ्री को पुश कर दिया। मैंने देखा स्टैक खाली, मेरी Queue रिवर्स हो चुकी है। क्लियर है? हाँ जी भैया। स्टैक की क्या प्रॉपर्टी है? अगर आप उसके अंदर सारे एलिमेंट डाल दो तो वो उसको रिवर्स करके दे देगा। क्लियर? हाँ जी भैया। जो हमारा ये होता है स्टैक, ये किस प्रॉपर्टी को फॉलो करता है? लास्ट इन फर्स्ट आउट। और जो ये होता है Queue, वो किसको करता है? फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है? हाँ जी भैया। जो सबसे पहले आया वो सबसे पहले बाहर जाएगा, जो सबसे लास्ट में आया वो सबसे पहले बाहर जाएगा। ये मेरा स्टैक कहता है। सिंपल है। हाँ जी भैया। इंप्लीमेंट कर सकते हैं? हाँ जी भैया, करवा दीजिए। तो इंप्लीमेंटेशन कैसे दिखेगा इसका वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं एक स्टैक ले लूंगा।
इंट, इसका नाम रख देते हैं एस टी। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मुझे क्या करना है, इस Queue को खाली करना है, ठीक है। मैं जो फ्रंट पे एलिमेंट रखा है उसको किसके अंदर डाल दूं, स्टैक के अंदर डाल दूं। और कब तक डालना है, जब तक ये Queue खत्म ना हो जाए। तो यहां पे मैं कंडीशन लिखता हूं कि जब तक मेरी Queue खाली ना हो जाए। क्लियर? हाँ जी भैया। Queue डॉट एम्प्टी क्या रिटर्न करेगा, अगर Queue खाली तो वन रिटर्न करता है, अगर Queue खाली नहीं है तो जीरो। ठीक, तो अभी जीरो आएगा, जीरो नॉट वन हो जाएगा। तो मुझे क्या करना है कि भैया जो मेरा स्टैक है उसके अंदर पुश कर दो। किसको, किसको पुश करना है, जो Queue के फ्रंट में रखा हुआ है। क्लियर? हाँ जी भैया। और उसके बाद उसको पॉप कर दो, Queue से उसे पॉप कर दो। Queue में पॉप कहां होता है भैया, स्टार्टिंग में होता है। क्लियर? हाँ जी भैया। देखो रियल वर्ल्ड एग्जांपल से सीखोगे सब कुछ आसान बन जाएगा, और यही प्रोसेस मैं बार बार फॉलो करता रहूंगा। तो मान लो आपका स्टैक ये है, सबसे पहले टू आ गया, फिर उसने देखा अभी भी Queue एम्प्टी नहीं है, तो उसने बोला स्टैक के अंदर पुश कर दो, किसको, Queue के फ्रंट को, एट आ गया। फिर उसने देखा इलेवन, इसको पुश कर दो और पॉप भी कर दो। फिर उसने सेवन, Queue स्टैक के अंदर पुश कर दो और यहां से पॉप कर दो। फिर देखा उसने थ्री, तो थ्री को भी यहां डाल दिया। अब आपका ये क्या हो चुका है, Queue एम्प्टी हो चुका है। अब मुझे इन सब एलिमेंट्स को यहां डालना है। क्लियर? एक एक करके। कब तक करना है, जब तक मेरा स्टैक खाली ना हो जाए। तो वही मैं यहां पे लिखने वाला हूं कि वाइल स्टैक, जब तक मेरा स्टैक खाली ना हो जाए। क्लियर? हाँ जी भैया। तो Queue के अंदर पुश करना है, हाँ जी भैया। किसको पुश करना है, स्टैक के टॉप को, जो स्टैक के टॉप पे रखा हुआ है। क्लियर? हाँ जी भैया। और उसके बाद उसको पॉप कर दो। तो यहां से क्या होगा, स्टैक के टॉप पे क्या रखा हुआ है भैया, थ्री रखा हुआ है, तो थ्री यहां चला गया, ठीक, और इसको पॉप कर दिया। फिर क्या बोला, Queue के अंदर पुश कर दो, किसको, स्टैक के टॉप को, सेवन हट गया। फिर अगला क्या रखा हुआ है, Queue के अंदर पुश कर दो, किसको, स्टैक के टॉप को, और उसके बाद पॉप कर दो, तो इलेवन यहां आ गया। क्या कह रहा है, Queue के अंदर पुश कर दो स्टैक के टॉप को, और उसके बाद इसे पॉप कर दो। फिर क्या कह रहा है, स्टैक के अंदर पुश कर, सॉरी Queue के अंदर पुश कर दो, किसको, स्टैक के टॉप को, और उसके बाद पॉप कर दो। और जैसे ही मेरा स्टैक खाली हो गया मैं रुक जाऊंगा, और मैं Queue को रिवर्स करना सीख गया हूं। कोई दिक्कत आई इसमें? नहीं भैया, कोई भी दिक्कत नहीं भैया। और इसमें आपका कितना टाइम लगेगा, Time Complexity कितनी आएगी, पहले सारे एलिमेंट को यहां डाला और फिर यहां डाला, एन टाइम इसमें, एन टाइम इसमें, तो total order of N time आपका लगा। एक्स्ट्रा स्पेस कितना यूज हुआ जो मैंने ये स्टैक लिया है, ठीक, हाँ जी भैया। तो ऑर्डर ऑफ एन इसकी क्या हो गई, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। देखो आने वाले जब हमारे लेक्चर आएंगे ट्री ग्राफ, वहां पे स्टैक Queue बहुत ज्यादा यूज होगा, बहुत ज्यादा। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। तो चलो इसको एक बार इंप्लीमेंट करके देखते हैं। अब हम देखते हैं अपनी सेकंड प्रॉब्लम, जिसमें हमें अपनी Queue को रिवर्स करना है। तो किससे रिवर्स कर सकता हूं, मैं एक स्टैक ले लेता हूं, हाँ जी भैया, उसका नाम रख देते हैं एस टी। अब सबसे पहले सारे एलिमेंट्स को खाली करो Queue के, है ना, हाँ, एम्प्टी द Queue. तो कैसे करूंगा, बहुत आसान है, Queue डॉट एम्प्टी।
Queue dot empty, जब तक Queue मेरी खाली ना हो जाए। तो यहां पे क्या करना है, स्टैक के अंदर पुश करते जाओ। किसको पुश करना है, Queue के फ्रंट को। क्लियर होगा? हाँ जी भैया। और उसे Queue से पॉप कर दो। क्लियर है? हाँ जी भैया। अब जैसे ही मेरी Queue खाली हो गई, उसके बाद मुझे किसको खाली करना है, एम्प्टी द स्टैक. तो वाइल जब तक मेरा स्टैक एम्प्टी ना हो जाए, ठीक, हाँ जी भैया। तो मैं बोलूंगा किसको कहां पुश करना है, Queue डॉट पुश स्टैक का टॉप, और स्टैक से उसे पॉप कर लो, सिंपल है। हाँ जी भैया। और रिटर्न कर दो अपनी Queue को। Queue को मुझे रिटर्न करके आंसर में देना है। कंपाइल एंड रन करते हैं और इसको सबमिट कर देते हैं। 1130 टेस्ट केसेस हैं, देखते हैं कितने पास हमसे हो पाते हैं। चलो सारे टेस्ट केसेस पास, बढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। अब हम देखते हैं अपनी थर्ड प्रॉब्लम को। थर्ड प्रॉब्लम क्या कह रही है, पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। वो कह रहा है reverse first K element of queue. मान लो वो कह रहा है कि पहले तीन एलिमेंट को Queue के रिवर्स फॉर्म में कर दो। क्या कह रहा है, Reverse First K element, सबको रिवर्स ही करना, पहले के एलिमेंट्स को। तो मान लो अगर के की वैल्यू थ्री है तो कहेगा इन तीनों को रिवर्स कर दो, मतलब वो आपको आपसे आंसर चाह रहा है ऐसे टेन सेवन थ्री, हाँ जी, उसके बाद कोई चेंज नहीं, सिर्फ इन तीन को रिवर्स करना है, बाकी अनचेंज रहेंगे। कैसे कर सकता हूं? ब्रेक लीजिए, सोचिए। सोचा क्या आपने? हाँ जी भैया सोचा तो था, सोचा ब्रेक लेके, हाँ जी भैया। तो बताओ क्या सोचा आपने? जो भी सोचा, जो भी सॉल्यूशन सोचा उसको कमेंट करो, ताकि बाकी बच्चों की भी क्या हो, हेल्प हो। तो देखो मैं कैसे इसको रिवर्स कर सकता हूं, उसको अब समझने की कोशिश करते हैं। तो अगर मैं यहां पे अगर आपको ध्यान देने की बात करूं, ठीक, हाँ जी भैया, मुझे पता है इन पहले तीन एलिमेंट को मुझे रिवर्स करना है। किसको? तीन एलिमेंट को, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं इन तीन एलिमेंट को स्टैक के अंदर डाल दो, पहले तीन को रिवर्स हो जाएंगे वो। हाँ जी भैया। तो मान लो मैंने थ्री सेवन टेन को कहां डाल दिया, स्टैक के अंदर, ऐसी दिखेगा। हाँ जी भैया। अब Queue के अंदर क्या प्रेजेंट है, थर्टीन एट फाइव फोर। आपको रिजल्ट में क्या चाहिए था, ten seven three thirteen eight five four, okay. अब इसके बाद क्या, अब क्या होगा, मुझे पता है स्टार्टिंग में थर्टीन रखा है, एट रखा है, फाइव रखा है, फोर रखा है, इनको मैं आगे कर देता हूं, मतलब ये कुछ ऐसे दिख रहे हैं।
ठीक, मुझे ये रिजल्ट चाहिए, कैसे ऑब्टेन होगा? अब आप सोचोगे भैया ये जो एलिमेंट्स रखे ना इनको बाहर निकाल देते हैं, किसी एरे के अंदर स्टोर करा देता हूं इन एलिमेंट्स को, कि थर्टीन को यहां, एट को यहां, फाइव को यहां और फोर को यहां। क्लियर? ये सोच सकते हो आप कि एक एक्स्ट्रा एरे ले लेता हूं और उसके बाद इन एलिमेंट को बाहर निकालता हूं, यहां पुश करवा देता हूं। ठीक, उसके बाद इन एलिमेंट्स को यहां डाल देता हूं। ऐसे करके कर सकते हैं। हाँ जी भैया, मैंने क्या कहा, थर्टीन एट फाइव फोर यहां था, उनको मैंने किसी एरे के अंदर स्टोर करा दिया, उसके बाद इन एलिमेंट्स को पकड़ा, यहां घुसा दिया। क्लियर? हाँ जी भैया, मैंने क्या बोला, इन एलिमेंट्स को पकड़ा, यहां घुसाया, उसको इनको यहां घुसा दिया, कोई दिक्कत नहीं आई, हो गया जो मुझे चाहिए था। मैं कह रहा हूं ये जो एक्स्ट्रा एरे है ना, इसकी भी मुझे जरूरत नहीं है, मैं बिना इसके भी कर सकता हूं। मान लो मेरे यहां पे थर्टीन एट फाइव फोर है, ठीक है, मुझे पता है कि भैया ये थर्टीन एट फाइव फोर इनके बाद आने चाहिए। ये तो चाह रहा था मैं कि ये जो थर्टीन एट फाइव फोर है किसके बाद आने चाहिए, टेन सेवन थ्री के बाद। ठीक, हाँ जी भैया, मान लो मैं नोट डाउन कर लेता हूं इसको, इन इसको एन इक्वल टू मान लो मैंने फोर लिख दिया, ये जो चार एलिमेंट्स है ये इनके बाद आने चाहिए। ठीक, हाँ जी भैया, तो मैंने क्या करा, इन एलिमेंट्स को यहां पुश करवाना शुरू करा, टेन सेवन और थ्री। क्लियर? ये तीनों एलिमेंट मैंने बाहर निकाल दिए और यहां डाल दिया। क्लियर? हाँ जी भैया, ये मैंने कर लिया। हाँ जी भैया, अब मुझे पता है जो पहले के चार एलिमेंट है जो मैंने पहले ही स्टोर कर रखे थे, ये पीछे आने चाहिए। कहां आने चाहिए? पीछे आने चाहिए। तो मैं बोल सकता हूं कि पहले मैं एलिमेंट को हटाओ और पीछे डालो। अब मेरे पास तीन एलिमेंट बचे हुए हैं, इसको निकालो और पीछे डालो। अब कितने बचे हुए? टू। हटाओ और पीछे डालो, कितने बचे हुए भैया? एक। उठाओ और पीछे डालो, कितने, और ये हो गया जीरो। तो अब मेरे पास जो मुझे मेरे पास डिजायर रिजल्ट था वो मुझे ऑब्टेन हो चुका है कि ten seven three thirteen eight five four. Clear है? हाँ जी भैया, तो इस तरीके से हम अपने कोड को ऑप्टिमाइज वे में लिख सकते हैं इजीली। कोई दिक्कत आई इस मेथड में? नहीं भैया। तो देखो स्टैक Queue में ना सिर्फ खेलने का खेल होता है कि आगे पीछे दाएं बाएं करते रहो, आंसर तो मिल ही जाता है, सॉल्यूशन बहुत मिल जाएंगे, पर एक बढ़िया सॉल्यूशन ढूंढना आपकी क्या है, आदत होनी चाहिए। तो इसमें मैंने क्या किया, सबसे पहले पहला टास्क मेरा क्या होगा, जब ये स्टार्टिंग में रहा होगा, सबसे पहला टास्क क्या रहा होगा, मान लो स्टार्टिंग में तो ऐसा था थ्री सेवन टेन। हाँ जी भैया, तो पहला टास्क ये है कि भैया जो पहले के के एलिमेंट है, ठीक, उसको किसके अंदर पुश कर दो, स्टैक के अंदर। Push first K element of queue in stack बोल सकता हूं। हाँ जी भैया, यही कर रहा था। हाँ जी भैया, उसके बाद जब मैं ये कर दे रहा था, उसके बाद अगला टास्क क्या था कि भैया इसके साइज को मेजर कर लो। ठीक है, store the size of queue, यही कर रहा था। हाँ जी भैया, तो n इक्वल टू फोर मैंने स्टोर कर लिया, ठीक। हाँ जी भैया, अब उसके बाद भैया स्टैक को खाली करो, ठीक है, हाँ जी है, और जो भी एलिमेंट्स है उसको कहां पुश करो, Queue में, ठीक है। Push all element of stack into queue, यही कर रहा हूं। हाँ जी भैया, तो भैया ये टेन सेवन थ्री मेरे पास आ चुका है, ठीक। हाँ जी भैया, और लास्ट स्टेप क्या होगा, जो ये एन एलिमेंट्स है, ठीक है, इनको कहां डाल दो, पीछे डाल दो। जो स्टार्टिंग है एन है उनको कहां डाल दो, पीछे डाल दो। Push first n element of queue at last. ये चार स्टेप में मेरा प्रॉब्लम खत्म। क्लियर ये पॉइंट? हाँ जी भैया। तो Code Part कैसे दिखेगा, Code Part कैसे दिखेगा पहले हम वो देख लेते हैं। ये चारों स्टेप क्लियर है ना? हाँ जी भैया, ये चारों स्टेप मुझे क्लियर है, ओके। चलो सबसे पहले एक स्टैक ले लेते हैं। ले लिया, हाँ जी भैया, आसान है। हाँ जी भैया, सबसे पहले क्या करना है, push first k element of queue in stack, तो while k minus minus, clear? हाँ जी भैया, किसके अंदर पुश करना है, स्टैक डॉट पुश, किसके अंदर पुश करो, स्टैक के अंदर, किसको, Queue के फ्रंट को, और उसके बाद उसको पॉप कर दो। क्लियर है ये? हाँ जी भैया, ये क्लियर है। तो भैया पहले के जो तीन एलिमेंट है वो इसके अंदर आ जाएंगे इस स्टेप पे। उसके बाद क्या करना है कि भैया store the size of queue, integer n equal to queue dot size. कोई दिक्कत है? नहीं भैया, नहीं है। उसके बाद push all the element of stack into queue, इन सारे एलिमेंट को किसके अंदर डालो, मेरे Queue के अंदर डालो, ठीक। तो मैं बोल सकता हूं कि जब तक मेरा स्टैक खाली ना हो जाए, किसके अंदर पुश करना है, Queue के अंदर। कैसे करूंगा भैया, Queue डॉट पुश, किसको, स्टैक के टॉप को, और उसके बाद उसको पॉप कर दो। क्लियर है ये? हाँ जी भैया, तो टेन सेवन थ्री यहां पहुंच गए। अब क्या करना है, push first n elements of queue at last, पहले के इन चार एलिमेंट को कहां डाल दो, पीछे डाल दो, ठीक। हाँ जी भैया, तो वही मैं यहाँ पे करने वाला हूं। तो एक काम करता हूं, इधर लिख देता हूं कि वाइल एन माइनस माइनस, तो मैं कैसे करता हूं, जो स्टार्टिंग वाला एलिमेंट अगर उसे, उसे मुझे लास्ट में डालना है, बहुत आसान है, Q, Q dot push, Q के फ्रंट को पीछे डाल दो और उसको उसके बाद पॉप कर दो आगे से, बस हो गया आपका जो आपको चाहिए था, जो रिजल्ट मुझे चाहिए था वो मैंने हासिल कर लिया है। बस इतने से सिंपल स्टेप में, कोई दिक्कत आई इसमें नहीं भैया। तो चलो इसको भी इंप्लीमेंट करके देखते हैं। अब हमारी नेक्स्ट प्रॉब्लम है reverse first K elements of queue. तो सबसे पहले मैं एक स्टैक ले लूंगा इंटीजर एस टी, और जो इसके फर्स्ट के एलिमेंट्स होंगे उन सबको कहां डाल दूंगा, स्टैक के अंदर डाल दूंगा। तो for integer I equal to zero से I less than K I plus plus, stack के अंदर पुश कर दो किसको, जो मेरा Queue का फ्रंट होगा। क्लियर? हाँ जी भैया, जैसे ही डाल दिया उसके बाद उसे Queue से हटा दो। तो मेरे जो फर्स्ट के एलिमेंट्स है वो Queue के अंदर आ चुके हैं। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मैं नोट डाउन कर लूंगा इसके साइज को, किसके, Queue का जो अब साइज बचा हुआ है। अब जब वो एलिमेंट मेरे किसके अंदर आ चुके हैं, स्टैक के अंदर, अब उनको दोबारा कहां डाल दो, Queue के अंदर डाल दो, Queue के अंदर डाल दो। ठीक, मुझे पता है वो सारे एलिमेंट रिवर्स ऑर्डर में चले जाएंगे, रिवर्स ऑर्डर में। तो अब मुझे क्या करना है कि जब तक मेरा स्टैक एम्प्टी ना हो जाए, आराम से। क्लियर? हाँ जी भैया। तो जब मैं ये करूंगा तो क्या होगा, Q डॉट पुश, किसको पुश करना है, स्टैक के टॉप को, और स्टैक से उसे पॉप आउट कर लो, सिंपल है। हाँ जी भैया, ये कॉमा आ गया, इसे डॉट कर दो। क्लियर? हाँ जी भैया, क्लियर। अब मुझे पता है जो पहले के जो एन एलिमेंट्स हैं उनको अब पीछे डाल दो, किसके, Queue के। ठीक, हाँ जी भैया। तो जो मेरा डिजायर रिजल्ट होगा वो मुझे ऑब्टेन हो जाएगा। तो while n minus minus Q dot push, किसको पुश करना है, Queue के फ्रंट को। हाँ जी भैया, और उसे उसके बाद वहां से हटा दीजिए, और लास्ट में मैं रिटर्न कर दूंगा अपने Queue को। कंपाइल एंड रन करते हैं, देखते हैं हमारा आंसर सही आता है या गलत आता है। सबमिट, और हमारे सारे टेस्ट केसेस लगभग पास हो चुके हैं, दस बचे हुए, हो जा भाई जल्दी हो जा, और ये सारे टेस्ट केसेस पास। बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस। अब हमारी नेक्स्ट प्रॉब्लम है time needed to buy tickets. बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, चलो समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आपको एक एरे दे रखा है और ये एरे है टिकट्स आई का। ये टिकट्स आई क्या कह रहा है, पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा पहला इंसान है, उसे एक टिकट खरीदनी है, कोई मूवी लगी हुई है, जवान पठान जो भी है, उसको उस मूवी का एक टिकट चाहिए, इसको पांच टिकट, इसको दो टिकट, इसको तीन टिकट और इसको सात टिकट। क्लियर? हाँ जी भैया। अब कंडीशन ये दे रही है कि ये जो बंदा यहां पे बैठ रखा है काउंटर पे, ये एक बार में एक ही टिकट किसी को देगा। क्लियर? हाँ जी भैया। अगर आपको दोबारा टिकट खरीदनी है तो आप जाके लाइन में पीछे खड़े हो जाइए। ये सिंपल ये चाह है। क्लियर है प्रॉब्लम? हाँ जी भैया। क्या बोल रहा हूं, वो कह रहा है कि भैया मेरे पास एक टिकट एरे दे रखा है और इसमें दे रखा है कि हर इंसान को कितनी टिकट चाहिए, पहले को एक, अगले को पांच, अगले को दो, अगले को तीन और अगले को सात। ये कह रहा है मैं एक बार में किसी को एक ही टिकट दूंगा, अगर आपको एक और, और टिकट चाहिए तो आप लाइन में जाके पीछे खड़े हो जाओ। क्लियर? हाँ जी भैया। मुझे एक वैल्यू दे रखी हो के, ठीक, मान लो के इक्वल टू दे रखा मुझे टू, के इक्वल टू टू क्या कह रहा है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लो जब आप टिकट खरीद रहे हो तो आपको एक सेकंड लगता है टिकट खरीदने में हर इंसान को, ठीक है। अगर आप इसको अगर टिकट खरीदने, इसको भी एक सेकंड लगेगा एक टिकट खरीदने के लिए। क्लियर? हाँ जी भैया। वो कह रहा है कि जो ये सेकंड इंडेक्स में जो इंसान रखा है, ठीक है, जो भी पर्सन है, इसको कितने टाइम में सारी टिकट मिल जाएंगी, टोटल टाइम कितना लगेगा ये दो टिकट खरीदने में उसे, बताओ। तो मैं क्या करूंगा, मुझे पता है यहां पे क्या है, एक पांच दो तीन सात। क्लियर? हाँ जी भैया। पहली बार में किसको चाहिए टिकट, इसको चाहिए, ठीक, हाँ जी भैया। तो मैं इसको बोलूंगा तो ये टिकट मिल गई, हाँ जी भैया। तो टाइम अभी जीरो था, अब वन हो चुका है टिकट। क्लियर? हाँ जी भैया। इसको एक टिकट चाहिए थी ना, हाँ जी भैया, इसको मैंने टिकट दे दी। अब इसको अगर एक टिकट मिल गई तो अब इसे कितनी टिकट चाहिए, जीरो, तो ये लाइन में तो नहीं लगेगा, इसको मिल चुकी है। अब अगला आदमी आया, इसको इसको टिकट चाहिए, कितनी चाहिए, पांच चाहिए, पर इसको ये कितनी देगा, एक ही देगा। तो अब इसे और कितनी टिकट चाहिए, चार, तो ये लाइन में पीछे जाके खड़ा हो जाएगा और टाइम हो चुका मेरा दो। क्लियर? अब मेरा ये टू वाला इंसान आया, ठीक है, ये सेकंड वाला, इसको मैं गोला में कर देता हूं ताकि हमें याद रहे। ये वाला, इसको टिकट चाहिए, हाँ जी भैया, ये कहेगा एक बार में एक ही टिकट दूंगा, तो इसने इसको टिकट दी, हाँ जी भैया, टाइम हो गया तीन। अब ये जाके पीछे लाइन में खड़ा हो जाएगा कि अब मुझे एक टिकट और चाहिए। क्लियर? अब मेरे पास ये वाला इंसान आया, थ्री वाला, इसको टिकट चाहिए, बोलेगा ले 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 और पीछे जाके लाइन में खड़ा हो जा। तीन टिकट थी, एक टिकट कम हो गई, तो अब इसके पास दो टिकट इसे और चाहिए। अब ये सेवंथ वाला आया, कौन आया, सेवंथ वाला, इसको भी टिकट चाहिए, तो क्या बोलेगा, ले टिकट, हाँ जी भैया, पांच टाइम हो चुका है, अब मुझे छह टिकट चाहिए। क्लियर? हाँ जी भैया। अब अगला वाला इंसान आता है, ये वाला, अब इसको टिकट मिलती है, एक टिकट मिलेगी, हाँ जी भैया, एक सेकंड में मिल गया, एक सेकंड बढ़ा दिया और इसको ये पीछे लाइन में खड़ा कर देगा। क्लियर? हाँ जी भैया। अब इस इंसान के लिए मुझे टाइम निकालना था, है ना, हाँ जी भैया। इसे कितने टिकट चाहिए भैया, एक ही टिकट चाहिए, तो इसे टिकट मिल गई, हाँ जी भैया, टाइम हो चुका है कितना, सात, और उसे टिकट मिल गई, तो मेरा टाइम हो जाएगा सेवन, जिस इंसान को मुझे टिकट दिलवानी थी। क्लियर है? हाँ जी भैया। इस तरीके से मैं इसको सॉल्व कर सकता हूं, हाँ जी भैया, कर सकते हैं। अब ये जो प्रोसेस मैंने यहां पे करी, ये क्या थी?
ये क्या कर रहा था यहाँ पे, कौन सा डेटा स्ट्रक्चर मैं फॉलो कर रहा हूँ कि एक इंसान आ रहा है उसे पीछे जाके खड़ा कर दे रहा हूं, एक इंसान आ रहा है उसे पीछे जाके खड़ा कर दे रहा हूं। क्या फॉलो कर रहा हूं यहाँ पे? फॉलो कर रहा हूं मैं Queue डेटा स्ट्रक्चर को, है ना। जो इंसान सबसे पहले खड़ा है उसे टिकट दे दे रहे हैं, हाँ जी भैया। अब उसे और कितनी टिकट चाहिए उसमें से माइनस वन करके उसे बोलूंगा तो पीछे लग जा। अगर वो अपनी सारी टिकट ले चुका है तो पीछे जाके खड़ा नहीं होगा। क्लियर? हाँ जी भैया। तो मैंने देखा इसको कितना टाइम लगा है, दो सात, किस इंसान को, इसको। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया। तो इस तरीके से हमने अपनी प्रोसेस को कंप्लीट किया। अब देखो इसको आप यहां से भी सिमुलेट कर सकते हैं इस एरे की हेल्प से। तो मान लो मैं पहले गया, इसको मैंने एक टिकट दे दिया, तो अभी इसको जीरो चाहिए। फिर एक टिकट इसको दे दिया, इसको चार टिकट चाहिए, एक टिकट इसको दे दिया एक, एक टिकट इसको दे दिया दो, एक टिकट इसको दे दिया छह। क्लियर? हाँ जी भैया। तो मेरा कितना टाइम लगा इन सबको टिकट देने में? पांच। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर से मैं आगे से स्टार्ट करूंगा, इसको तो टिकट चाहिए नहीं, इस, इसको टिकट चाहिए थी, तो एक टिकट इसको दे दी, तो टाइम हो गया छह। फिर इसको एक टिकट चाहिए, इसको मिल गया, तो ये हो चुका है जीरो, टाइम हो गया सात। क्लियर? जैसे ही इसको टिकट मिल गई ये लाइन से बाहर आ जाएगा और इसको टोटल टाइम सात लगा है। इसलिए जो यहाँ पे के वैल्यू दे रही है ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाती है। क्लियर है ये पॉइंट? हाँ जी भैया। अब Queue के हेल्प से कैसे सॉल्व करेंगे वो भी देख लेते हैं। अब देखो Queue के अंदर क्या डालूंगा, Queue के अंदर मैं डालूंगा इनके इंडेक्स को। किसको? इंडेक्स को, कि ये वाले इंडेक्स वाले Queue के अंदर लगे हुए हैं। ठीक, हाँ जी भैया। अब मुझे क्या देखना है, सबसे मैंने पहले मैंने देखा ये जीरो इंडेक्स वाला यहाँ पे खड़ा हो रखा है, यहाँ पे मैं टाइमर ले लेता हूं, अभी टाइम जीरो है। ठीक है, ये जीरो वाला इंसान है, इसको टिकट चाहिए मुझे, मैंने देखा इसको टिकट चाहिए तो इसको एक से मैंने डिक्रीज करके यहाँ बना दिया, जीरो बना दिया। क्लियर, कि मैंने इसको टिकट दे दिया है। टाइम हो चुका है वन। अब ये यहां से बाहर निकला, ठीक है, क्या इसको पीछे डालूं? नहीं, क्योंकि अब इसे एक भी टिकट नहीं चाहिए। अगला इंसान आया मुझे वन इंडेक्स वाला, इसको एक टिकट चाहिए। अगर इसको एक टिकट चाहिए तो मैं इसको टिकट दे दूंगा। हाँ जी भैया। तो अब इसे कितनी टिकट और चाहिए होंगी? चार टिकट। ठीक है, टाइम हो चुका है दो, और इस वाले वन इंडेक्स वाले को बोलूंगा तू पीछे जाके लाइन में खड़ा हो जा, और टिकट चाहिए। फिर सेकंड वाला है, इसको टिकट दे दी, हाँ जी भैया, और इसको बोला पीछे लाइन में खड़ा हो जा। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर आया ये थर्ड इंडेक्स वाला, मैंने कहा तो ये टिकट चाहिए, हाँ जी भैया, तो मैंने कहा इसको एक से डिक्रीज करो, टाइमर इंक्रीज करो, और तुमको बोलो कि तुम पीछे लाइन में खड़े हो जाओ। क्लियर? अब आया फोर्थ वाला, इसने कहा मुझे टिकट चाहिए, उसने कहा एक ही मिलेगी, तो एक टिकट मिल गई, छह टिकट अभी भी बची हुई हैं, तो इसको बोलेगा आप जाके लाइन में पीछे खड़े हो जाओ। क्लियर? हाँ जी भैया। तो अभी मेरे पास खड़े हो रखे one two three four. Clear? हाँ जी भैया। और टाइम मेरा कितना हो चुका है? फाइव हो चुका है। अब फिर से फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाले इंडेक्स को देगा, किसको देगा? फर्स्ट वाले इंडेक्स को। देखो जीरो वाला तो बाहर हो चुका है, हाँ जी, क्योंकि उसे चाहिए नहीं था, इसलिए मैं Queue का यूज कर रहा हूं। अब यहां पे इसने देखा तुझे टिकट चाहिए, हाँ जी भैया, तो इसको टिकट दे देगा। अब इसे तीन टिकट की रिक्वायरमेंट है, टाइम हो चुका है छह, क्योंकि एक सेकंड लग रहा है टिकट मिलने में।
फिर सेकंड इंडेक्स वाले का तो टिकट चाहिए, हाँ जी भैया, टिकट जीरो हो चुकी है, हाँ जी भैया। क्या इसको पीछे जाके खड़ा करना चाहिए? नहीं भैया, पीछे खड़ा नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अब इसे सारी टिकट मिल चुकी है। अब मुझे के इक्वल टू टू के लिए अपना आंसर को ढूंढना था, तो मेरा आंसर मिला है मुझे कितना, सेवन। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया क्लियर है। तो यहां पे मैंने क्या क्या स्टेप फॉलो किए वो देख लेते पहले। पहला स्टेप ये होगा मेरा कि पुट या फिर push all index in queue. Clear है? हाँ जी भैया। सबसे पहले ये होगा कि सारे इंडेक्स को किसके अंदर डाल दो, Queue के अंदर डाल दो, ऐसे कि जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक, हाँ जी भैया। और जो मेरा टाइमर है उसको जीरो पे सेट कर दो, टाइम को जीरो पे सेट कर दो। क्लियर। थर्ड स्टेप क्या आएगा कि जो सबसे आगे खड़ा है उसे बाहर निकालो, हाँ जी, और उसे टिकट दे दो, ठीक, हाँ जी भैया, कि बाहर निकालो और टिकट दे दो। जब मैं टिकट दे दूंगा उसे, जब मैंने टिकट उसे दे दिया तो टाइम एक इंक्रीज हो जाएगा, हाँ जी भैया, हो जाएगा नहीं हो जाएगा? हाँ जी भैया, टाइम इंक्रीज हो जाएगा। और उसके नंबर ऑफ टिकट को जीरो कर दो, सॉरी टिकट नंबर ऑफ टिकट को उसके माइनस कर दो एक से। क्लियर? हाँ जी भैया। मान लो उसे चार टिकट चाहिए थी, उसे एक टिकट दे दिया, उसे कितने टिकट और चाहिए होंगे? तीन टिकट, वही मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक, हाँ जी भैया। अब क्या उसे, अब वो अगर लाइन से बाहर आ गया, अगर वो लाइन से बाहर आ जाता है, ठीक, क्या उसे अब लाइन में लगना चाहिए? उसकी कंडीशन होगी, क्या कंडीशन होगी? ये हो सकता है कि अब उसे टिकट की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, टिकट की रिक्वायरमेंट नहीं है, या फिर टिकट की रिक्वायरमेंट है। अगर टिकट की रिक्वायरमेंट है तो लाइन पे लग जाओ, ठीक, हाँ जी, और नहीं है तो मैं यहां पे कंडीशन चेक कर लूंगा कि जिस इंसान के लिए मैं ढूंढ रहा था टाइम, क्या वो ये वही है? अगर ये वही हुआ तो मैं रिटर्न कर दूंगा टाइम को। बस ये स्टेप मुझे फॉलो करने हैं, अब मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा। चलो इसको Code Part पे कन्वर्ट करते हैं। तो देखो कैसे होगा ये Code Part पे कन्वर्ट। सबसे पहले क्या लिखना है, सबसे पहले मुझे चाहिए होगा एक Queue, क्योंकि मुझे सिमुलेट करना है, है ना। हाँ जी भैया, देखो मैं एरे के ऊपर क्यों नहीं ट्रेवर्स कर रहा हूं, एरे के ऊपर क्यों नहीं कर रहा हूं, मैं एरे से तो कर सकता था एक एक करके एक एक करके, कोई तो रीजन ना होगा। हाँ जी भैया, देखो ऐसे हो सकते हैं, मान लो इतना बड़ा आपके पास एरे दे रखा है, बहुत बड़ा एरे है, ठीक, हाँ जी भैया, zero one two three four five six seven eight, clear. हाँ जी भैया, मान लो इसको एक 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 एक, इसको सात, इसको आठ, इसको चार मान लो, ठीक है। मैं कह रहा हूं कि इस इंसान को ढूंढ के बताओ कि इसको कितना टाइम लगेगा टिकट लेने में। अगर मैं एरे के ऊपर सिमुलेट करता तो मैं बोलता ये जीरो, ये जीरो, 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 इसको छह, इसको सात और इसको तीन। क्लियर। फिर से मैं एरे में स्टार्टिंग से स्टार्ट करता, अच्छा ये जीरो है इसे इग्नोर मारो, इसे जीरो है इग्नोर मारो, इग्नोर मारो, इग्नोर मारो, इग्नोर मारो, इग्नोर मारो। एक टिकट और इसे मिल चुका है, इसे एक टिकट और मिल चुका है, इसे एक टिकट और मिल चुका है। फिर से मैं स्टार्टिंग से स्टार्ट कर रहा हूं, कहां से? स्टार्टिंग से। मैंने देखा ये तो ऑलरेडी जीरो है, इग्नोर मारो, ऑलरेडी जीरो है, इग्नोर मारो, ऑलरेडी जीरो है, इग्नोर मारो। तो मतलब इन जीरो वालों पे मैं बार बार जा रहा हूं जिनको टिकट ऑलरेडी मिल चुके हैं सारे। इससे मेरा क्या हो रहा है, टाइम वेस्ट हो रहा है। वहीं अगर ये Queue के अंदर होते तो Queue के अंदर वही खड़े होते हैं जिनको टिकट चाहिए। क्लियर? हाँ जी भैया, इसलिए मैंने Queue यूज किया। I hope clear होगा पॉइंट। हाँ जी भैया क्लियर है। तो भाई मैंने यहां पे लिख दिया Queue इंट Queue, ठीक। हाँ जी, उसके बाद क्या बोला, सारे इंडेक्स को अंदर डाल दो। एंड क्या है, साइज ऑफ Queue, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैं यहां पे लिख देता हूं कि भैया Q dot push I, clear. हाँ जी भैया, उसके बाद क्या देखना है, उसके बाद मुझे चलाना है कि बाहर निकल टिकट दे दो, फिर टाइम को एक से इंक्रीज कर दो और टिकट को माइनस माइनस। पहले उससे इंटीजर एक टाइमर ले लूंगा और जीरो बना दूंगा कि अभी टाइम कितना है, जीरो है, ठीक है। अब मैं टिकट डिस्ट्रीब्यूट करना स्टार्ट करूंगा एक एक करके। कब तक मैं टिकट डिस्ट्रीब्यूट करूंगा, जब तक ये वाली वैल्यू जीरो ना बन जाए, है ना। हाँ जी भैया, कि while tickets of K not equal to zero, clear. हाँ जी भैया, जब तक ये क्या ना बन जाए, जीरो ना बन जाए, तब तक मैं टिकट बांटता रहूंगा। अब क्या करना है, सबसे पहले क्या करूंगा कि जो फ्रंट में इंसान रखा है उसे बाहर निकालो, ठीक। हाँ जी भैया, और उसको बोलो कि भैया तुझे टिकट मिल चुकी है। तो मैं क्या बोलूंगा, Queue के फ्रंट में जो एलिमेंट है, ठीक है, जो भी इंडेक्स है, ठीक, हाँ जी भैया, उसके टिकट को एक से माइनस कर दो कि तुझे टिकट मिल चुकी है, क्लियर। हाँ जी भैया, और उसे Queue से पॉप कर दो, क्लियर है पॉइंट। हाँ जी भैया, और टाइम को एक से इंक्रीज कर दो, क्लियर है ये। हाँ जी भैया, ये पॉइंट भी मुझे क्लियर है। अब मैं पुश कब करूंगा इसको लाइन में, लाइन में दोबारा कब भेजता हूं, मैं इसको लाइन में तभी दोबारा भेजूंगा कि जब इसका टिकट क्या हो, एग्जिस्ट करता होगा, ठीक है। हाँ जी भैया, तो अगर मैं Queue, सॉरी मैंने लिख दी कंडीशन वाइल टिकट्स के not equal to zero. उसके बाद मुझे क्या क्या देखना है कि जो लाइन के सबसे आगे खड़ा हो रखा है उसको मैं टिकट दे चुका हूं, तो मैं लिख देता हूं Queue डॉट फ्रंट पे जो खड़ा है, इंडेक्स दे रखा है ना मुझे, हाँ जी भैया, उसके टिकट्स को माइनस माइनस कर दो। क्लियर है? हाँ जी भैया, एक से कम कर दो, ठीक। हाँ जी भैया, अब इस इंसान को मैं दोबारा लाइन में कब भेजता हूं, इस इंसान को मैं दोबारा लाइन में कब भेजता हूं, जब इसका एग्जिस्ट करता होगा, ठीक है। हाँ जी, तो मैं यहां पे लिख देता हूं if tickets of queue dot front, अगर अभी भी एग्जिस्ट कर रहा है, अभी भी अगर इसे टिकट चाहिए तो मैं बोलूंगा कि Queue डॉट पुश Queue का फ्रंट। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है। और इसके बाद सिंपली Queue से पॉप कर दो, चाहे इस कंडीशन में हो चाहे एल्स वाली कंडीशन में, दोनों केस में पॉप हो गई होगा। क्लियर? हाँ जी भैया, जो इंसान आगे खड़ा है उसे लाइन से बाहर तो निकालना ही निकालना है, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैंने क्या कहा, अगर Queue का फ्रंट अभी भी अगर एग्जिस्ट करता है, ठीक है, उसे अभी भी अगर टिकट की रिक्वायरमेंट है तो उसे पुश कर दो पीछे जाके, ठीक है, और उसे आगे से निकालना भी पड़ता है तो Queue डॉट पॉप। और एल्स में भी मैं Queue डॉट पॉप करता ही हूँ। एल्स में क्यों करता हूँ कि भैया उसे टिकट नहीं चाहिए तो उसे लाइन से बाहर निकाल दो, तो दोनों केस में लाइन से तो बाहर निकलेगा ही निकलेगा। पर बात यह है कि अगर उसे टिकट की रिक्वायरमेंट है तो पीछे जाके लाइन में लगेगा भी। क्लियर? हाँ जी भैया, और जो मेरा टाइम है उसको प्लस प्लस कर दो। किसी को कोई दिक्कत नहीं भैया, कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक आराम से चल रहा है। और जब मैं यहां पर आ गया लास्ट में रिटर्न कर दूंगा अपने टाइम को, बस इतने में मेरा प्रोसेस खत्म। I hope आपको ये चमक गया होगा कि मैंने क्या किया, कोई रॉकेट साइंस यहाँ पे यूज नहीं करी है, सिंपल सा मैंने यहाँ पे सिमुलेट किया है। क्लियर? तो चलो चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। अब हम अपनी नेक्स्ट प्रॉब्लम को देखते हैं जिसमें है time needed to buy tickets. तो इसमें सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ता है भैया, एक Queue लेनी पड़ती है। क्लियर? हाँ जी भैया, अब सबसे पहले सारे इंडेक्स को इस Queue के अंदर डाल दीजिए। For integer i equal to zero से i less than, okay n नहीं है तो पहले एन बना देते हैं, integer n equal to tickets का जो साइज होगा आई प्लस प्लस, तो Queue डॉट पुश इन सारे इंडेक्स को कहां डाल दो, Queue के अंदर डाल दीजिए। अब मैं ले लेता हूं एक टाइमर कि कितना मुझे टोटल टाइम लगने वाला है, तो integer time equal to zero. Okay, अब हम आ जाते हैं अपनी कंडीशन में, किस पे कि भैया मुझे टिकट किसको दिलवानी है, मुझे जैसे यहाँ पे कि सेकंड इंडेक्स वाले को कितना टाइम लगेगा सारी टिकट लेने में, ठीक है, दो के दो, तो वही मैं लिख देता हूं कि वाइल टिकट्स ऑफ के जब तक not equal to zero. Clear? हाँ जी भैया, तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ता है, यहाँ पे अब मुझे कंडीशन चेक करनी पड़ती है। तो सबसे पहले मुझे पता है कि जो सबसे आगे रखा हुआ है tickets of queue dot front पे, उसको क्या कर दो, माइनस माइनस कर दो, उसके एक टिकट को कम कर दो। जब मैंने ये कर दिया उसके बाद मुझे सिंपली कंडीशन चेक करनी होती है। कौन सी कंडीशन चेक करनी होती है कि भैया इस इंसान को अब दोबारा लाइन में लगना है या नहीं लगना है, ठीक है, क्या ये लाइन में लगेगा दोबारा, क्या लाइन में लगेगा लाइन में लगेगा, ठीक। हाँ जी, वो कंडीशन मैं कैसे चेक कर सकता हूं, सिंपल है, tickets of queue dot front, अगर अभी भी उसे और टिकट चाहिए, ठीक है, तो उसको कहां लगना है, लाइन पे लगना है, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैं वही इसको फिर से लाइन पे लगा दूंगा कि Q dot push Q dot front, इस तरीके से मैंने उसको लाइन पे लगा दिया है। अब ये तो है कि क्या लाइन में लगेगा, तो बिल्कुल लगेगा, ठीक। हाँ जी भैया, अब उसके बाद मैं क्या करा दूंगा, पॉप करवा दूंगा, Queue डॉट पॉप, क्योंकि मुझे पता है if else में दोनों में एक कंडीशन आएगी, दोनों में ये कंडीशन आएगी। अगर मैं इसको ऐसा करके लिखता ना, ऐसे ये, ठीक, हाँ जी भैया, तो उसके बाद मुझे Queue डॉट पॉप लिखना पड़ता, क्लियर। हाँ जी भैया, एल्स में क्या है कि भैया टिकट्स Queue डॉट फ्रंट वाली की वैल्यू जीरो हो चुकी है, तो उस, उस केस में मैं सिर्फ Queue डॉट पॉप करता, क्लियर। हाँ जी भैया, तो दोनों कंडीशन जब मैं पॉप कर ही रहा हूं तो एल्स वाले को लिखने की जरूरत नहीं है, क्लियर। जब दोनों केस में क्या हो रहा है, पॉप हो रहा है। I hope आपको क्लियर होगा। हाँ जी भैया, और इस केस में क्या होगा कि भैया टाइम मेरा इंक्रीज हो चुका है, टाइम क्या हो चुका है, इंक्रीज हो चुका है, तो टाइम प्लस प्लस, क्लियर है पॉइंट। हाँ जी भैया, तो जैसे ही मैं इससे बाहर आऊंगा तो रिटर्न कर दूंगा किसको, अपने टाइम को। इसको रन करते हैं, यहां पे कुछ एरर आ रहा है, अच्छा स्मॉल है, इसको क्या करूं, स्मॉल ही कर देते हैं, बहुत दिक्कत है इसमें, बहुत दिक्कत है। चलिए रन करते हैं, तो हमारे दोनों टेस्ट केसेस पास, इसको करते हैं सबमिट, और हमारा कोड हो चुका है बिल्कुल आराम से सबमिट। ये देखो मेरा लीट कोड में नाम ना हंटर है, पहले मैं गेम खेलता था उसमें अपना नाम हंटर रखता था, तो यहां भी देखो हंटर ही है। <laughs> चलो फिर बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस। अभी जो हमने प्रॉब्लम सॉल्व करी, इसकी जो Time Complexity हो सकती है वो वर्स्ट केस में ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर हो सकती है। कैसे भैया? देखो मान लो आपके पास एक एरे दे रखा है, ठीक है, उसका साइज पांच मान लो, क्या मान लो पांच, और हर किसी को पांच पांच टिकट चाहिए, क्लियर? हाँ जी भैया, ये जीरो, ये वन, ये टू, थ्री और फोर, और इस इंसान का मुझे टाइम निकालना है। क्या निकालना है? टाइम। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इनको Queue के अंदर डालूंगा। हाँ जी भैया, ये जीरो वन टू थ्री फोर है ना, तो फर्स्ट इटरेशन के बाद ये सब चार चार बन जाएंगे। हाँ जी भैया, सबको एक एक टिकट मिल चुका होगा। फिर अगली इटरेशन में सबके पास तीन तीन हो जाएंगे, हाँ जी भैया। फिर अगली इटरेशन में दो दो हो जाएंगे, हाँ जी भैया। तो मैं कह सकता हूं इसकी time complexity order of n square हो सकती है, हाँ जी भैया हो सकती है, क्योंकि मैंने पहले पांच, फिर चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, फिर लास्ट में जब जीरो हो गया तो मेरी Time Complexity कितनी हो गई है, ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर हो गई है। तो इस तरीके से इसकी Time Complexity ये निकली है। मैं कह रहा हूं क्या हम इस प्रॉब्लम को ऑर्डर ऑफ एन टाइम में सॉल्व कर सकते हैं? मेन खेल तो वही होगा ना। हाँ जी भैया, मैंने कहा बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। कैसे भैया? देखो ये दो, छह, चार, तीन, सात, क्लियर? हाँ जी भैया, इतनी इतनी टिकट इनको चाहिए। अभी भूल जाओ क्यों, वो सब कुछ भूल जाओ, मुझे इस इंसान के लिए निकालना है, ठीक है। हाँ जी भैया, इसे टोटल कितने सेकंड में सारी टिकट मिल जाएंगी। तो कैसे निकालूंगा, कैसे निकालूंगा? जब इसे चारों टिकट मिल जाएंगी, मान लो इसे चारों की चारों टिकट मिल चुकी है, तो उस टाइम में क्या किस किस को, किस इंसान को कितनी टिकट मिली होंगी वो हम कैसे निकालेंगे? मान लो ये इंसान जो यहां पे खड़ा है, इसे चारों टिकट मिल गई है, तो मैं कह सकता हूं उस टाइम पे इसको दोनों टिकट मिल चुकी होंगी। हाँ जी भैया, जो इसके आगे खड़ा है ये वाला, इसको भी चार ही टिकट मिली होंगी, चार ही टिकट मिली होंगी, इसे छह टिकट चाहिए ना। हाँ जी भैया, लेकिन अभी अगर इसे चार मिली तो इसे भी चार ही मिलेंगी। हाँ जी भैया, मैं अगर इसको ऐसा लिख दूं, अगर आप इसको मैं ऐसे करके जूम कराता हूं आपको, ठीक है। हाँ जी भैया, मुझे इसके लिए निकालना है, इसके लिए, इसके लिए, ठीक। हाँ जी, मुझे देखना है जीरो वन, ठीक है। मैंने पहले एक एक टिकट देना स्टार्ट किया तो तीन एक बचा, फिर मैंने एक एक टिकट और दिया तो दो और जीरो, क्लियर? हाँ जी भैया, तो इस इंसान को अभी तक कितनी टिकट मिली है? दो टिकट मिली है, क्लियर? हाँ जी भैया। भैया अभी थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, मान लो उसको फाइव मान लेते हैं, इसको फाइव मान लेते हैं। अब मुझे इसके लिए निकालना है, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैं क्या कह रहा हूं, अगर इसको दोनों टिकट मिल गई होंगी तो इससे भी इसके आगे वाले को कितनी टिकट मिली होंगी? सिर्फ दो ही मिली होंगी, क्लियर? हाँ जी भैया, अब देखो कैसा हुआ होगा, इसे एक टिकट, ऐसे भी एक टिकट, ठीक है। हाँ जी भैया, इसको एक टिकट और इसको एक टिकट, क्लियर? हाँ जी भैया, इससे दोनों टिकट मिल चुकी हैं, क्लियर। तो टोटल टाइम कितना लगा? दो प्लस दो चार, ये एक दो तीन चार, इस तरीके से, इस तरीके से मैं कर रहा हूं उसको सॉल्व। अब एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लो आपके पास है दो और पांच, क्लियर? हाँ जी भैया, अब आप बताओ कितना टाइम लगेगा इसको सारी टिकट मिलने में, इस पांच वाले को सारी टिकट मिलने में। मैंने कहा वो कंडीशन निकालना भी आसान है। देखो पहले सेकंड में इसको एक, इसको भी एक टिकट मिल चुकी है, क्लियर? हाँ जी भैया, लास्ट उसमें इसको सारी मिल गई, इसको अभी भी तीन टिकट चाहिए, फिर इसे एक और टिकट चाहिए, फिर इसे एक टिकट और चाहिए, और फिर लास्ट में जीरो हो जाएगा, क्लियर? हाँ जी भैया, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, इसे टोटल टाइम कितना लगा? सात लगा। तो मैं कह सकता हूं अगर इसे पांच टिकट चाहिए, अगर इसे पांच टिकट मिल चुकी होंगी तो इसके आगे वाले को कितनी मिली होंगी?
इसके आगे वाले को मैक्सिमम पांच ही मिल सकती है, हाँ जी भैया, लेकिन इसको कितनी चाहिए थी, सिर्फ दो, तो इसका आंसर आ जाएगा दो। क्लियर है ये पॉइंट? हाँ जी भैया। तो इस तरीके से मैं निकाल रहा हूं, जहां जो ये मैं आपको दिखा रहा हूं ना यहां पे, वही मैं आपको दिखा रहा हूं। देखो जब इस इंसान को चार टिकट मिल गई, चारों टिकट इसको मिल चुकी है, तो इसके आगे वाले को कितनी मिलेंगी, मैंने कहा वो निकालना बहुत आसान है। तो मान लो ये है मेरा के वाला, ठीक है, तो ये आंसर जो आ गया, जो आपका टाइम निकलेगा, टाइम प्लस इक्वल टू, मैं लिखूंगा मिनिमम ऑफ, किसका मिनिमम, टिकट के का कॉमा टिकट आई का, जो भी मिनिमम होगा। मैं सिर्फ इसके आगे वालों की बात कर रहा हूं, अभी पीछे वालों की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आगे वालों की। तो अगर मैं देखूं टाइम, इसको कितनी टिकट चाहिए, दो, मैं बोलूंगा कि भैया चार और दो में से कम कौन है, भैया दो, तो टाइम हो गया मेरा दो। क्लियर? चार और सॉरी छह और चार, चार और छह में से मिनिमम कौन है, भैया चार, तो टिकट कितनी मिली हो गई होंगे, टाइम कितना हो गया होगा, छह हो गया होगा। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर इसको कितने टाइम लगेगा, भैया इसको चार टाइम और लगेगा, तो टोटल हो गया मेरा दस। क्लियर? अब जो पीछे वाले हैं उनको कितना टाइम लगेगा, जब इस इंसान को चार टिकट मिल चुकी है तो पीछे वालों को कितनी टिकट मिली होंगी उस टाइम पे, मैक्सिमम कितनी टिकट मिल सकती है पीछे वालों को, ये सोचो एक बार, मैक्सिमम पीछे वालों को कितनी मिल सकती है, four minus one three, four में से अगर एक माइनस करूं तो मैक्सिमम इनको तीन ही टिकट मिल सकती है पीछे वालों को, उससे ज्यादा तो नहीं मिल सकती। क्लियर? हाँ जी भैया। तो मैंने देखा इसको तीन ही टिकट चाहिए थी तो तीन टाइम इसका हो गया, इसको सात टिकट चाहिए होती तो इसको अभी तक कितना टिकट मिलेगा, सिर्फ तीन ही मिलेगा। क्लियर? हाँ जी भैया। तो पीछे वालों के लिए क्या हो जाएगा, जो उसके पीछे रहेंगे, कि मिनिमम ऑफ टिकट के माइनस वन है ना, फोर माइनस वन थ्री, और टिकट आई, ये है जीरो से लेके के तक, हाँ जी भैया, और ये है मेरा के प्लस वन से लेके एन तक, इस तरीके से ये पीछे वालों को टिकट ऐसे मिल रही है और आगे वालों के लिए ये हो गया। कोई दिक्कत आई नहीं। तो मैं ऐसे करके कैलकुलेट कर सकता हूं कि दो चार छह, चार दस, तीन तेरह, तीन सोलह, ऐसे सोलह टाइम लगा होगा सारी टिकट मिलने में। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया। पीछे वालों का कैसा निकाला, आप खुद सोचो ना, अगर आप लाइन में सबसे आगे लगे हो, अज्यूम करो आप छह हो, सॉरी आपको ले लेता हूं मैं तीन, हाँ जी, और ये आपका पीछे एक, हाँ जी, और ये सात वाला है, ठीक, हाँ जी भैया। मुझे इसके लिए निकालना है कि इसे कितना टाइम लगेगा टोटल। तो मुझे पता है पहली इटरेशन में दो, जीरो छह, क्लियर। अगली स्टेशन में एक पांच, ठीक, हाँ जी, और अगली स्टेशन इटरेशन में जीरो। तो इसे सारी टिकट मिल चुकी है, एक दो तीन चार पांच छह, छह टाइम इसे लगा है टोटल सारी टिकट लेने में, क्लियर। और इस मेथड से कैसे निकालूंगा, मेथड से कैसे निकालूंगा, मुझे पता है इसे कितनी टिकट चाहिए, तीन टिकट चाहिए। अगर इसे तीन टिकट चाहिए तो इसके पीछे वालों को मैक्सिमम कितनी टिकट मिल सकती है, दो ही मिल सकती है, three minus one two at max, clear. हाँ जी भैया, टू और वन में से छोटा कौन है, इसे एक ही चाहिए तो इसे एक ही मिली। टू और सेवन में से छोटा कौन है भैया, टू, तो तीन दो पांच एक छह, ऐसे करके करा सॉल्व। I hope आपको क्लियर होगा मेथड जैसे मैंने डिस्कस किया, कोई दिक्कत आई नहीं। तो हमने इसको ऑर्डर ऑफ एन टाइम में ही सॉल्व कर दिया, एक ही इटरेशन में। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी, इसका कोड आप खुद लिखोगे, इसको लीट कोड में इंप्लीमेंट करो और लॉजिक इसका मुझे कमेंट में चाहिए। क्लियर? जो भी कोड आप लिख रहे हो उसको कमेंट में डालो। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। अब हम अपनी देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रही है उसको समझने की कोशिश करते हैं। Implement queue using stack, कि भाई Queue को इंप्लीमेंट करो स्टैक की हेल्प से, और ये सारी फंक्शनलिटी उसके अंदर होनी चाहिए कि push, pop, peek, empty. Peek मतलब कि Queue के फ्रंट में कौन सा एलिमेंट रखा गया है, ठीक। एम्प्टी मतलब कि Queue एम्प्टी है या नहीं है। पॉप मतलब कि भैया जो एलिमेंट को पॉप करो उसे प्रिंट भी करवा दो, ठीक। हाँ जी भैया, कि मैं जो भी एलिमेंट है मेरे पास उसे पॉप करो, उसे मुझे रिटर्न भी करवा दिया, फिर प्रिंट भी करा दो। अब पुश मतलब Queue के अंदर पुश कर दो, क्लियर। हाँ जी भैया, अभी तक हमने देखा कि अगर मुझे Queue को इंप्लीमेंट करना है तो मैं किसकी हेल्प से कर सकता था, भैया मैं एरे या फिर लिंक लिस्ट की हेल्प से कर सकता था। लेकिन अब वो कह रहा है कि आपको इसको इंप्लीमेंट करके दिखाना है, किसकी हेल्प से, स्टैक की हेल्प से। तो कैसे कर सकते हैं? मान लो Queue में क्या होता है, मैंने एक पुश करवाया तो सिक्स सबसे आगे आ जाएगा, फिर मैंने टेन पुश करवाया तो टेन सबसे आगे आ जाएगा, मैंने थर्टीन पुश करवाया तो सबसे आगे आ जाएगा, मैंने बोला पॉप कर दो तो सिक्स पॉप हो जाएगा, मैंने कहा पॉप कर दो टेन पॉप हो जाएगा, क्लियर। हाँ जी भैया, बोलेगा फिफ्टीन पुश कर दो तो फिफ्टीन यहां पे आ जाएगा। तो इस तरीके से मेरे पुश पॉप इसमें चलते हैं। और वो आपको कह रहा है कि इसको स्टैक की हेल्प से इंप्लीमेंट करके दिखाओ। मान लो मैं एक स्टैक ले लेता हूं, ठीक, हाँ जी भैया, मान लो उसने मुझे कहा सिक्स को पुश करवाओ, तो सिक्स को पुश करवाऊंगा तो स्टैक के अंदर भी सिक्स ही डालूंगा। हाँ जी भैया, मैंने थर्टीन पुश करवाया तो थर्टीन कहां पुश हो जाएगा, इसके अंदर। हाँ जी भैया, मैंने बोला फिफ्टीन पुश करवाओ तो फिफ्टीन कहां पुश हो जाएगा भैया, इसके अंदर, क्लियर। हाँ जी भैया, अब वो कह रहा है कि भैया Queue से पॉप करवा दो। जब मैं पॉप करने के लिए कहूंगा तो मुझे किसको हटाना Queue से, सिक्स को। तो स्टैक से किसको हटाना पड़ेगा, जो सबसे नीचे वाला होगा, इसको हटाना है और इसको आंसर में भी लाके देना है। तो क्या कर सकते हो, ये कर दूंगा कि सबको हटा दूंगा और सिक्स को रिटर्न करवा दूंगा। एक एक करके मैंने सबको हटाया, मान लो मैंने ये करा, सबसे पहले मैं फिफ्टीन को हटाया, फिर मैंने थर्टीन को भी पॉप कर दिया और लास्ट वाला एलिमेंट जो सिक्स था उसको मैंने प्रिंट करवा दिया। तो ये एलिमेंट कहां जाएंगे, इनको कहीं तो स्टोर करना पड़ेगा। हाँ जी भैया, तो कहां स्टोर करूंगा मैं, इसके लिए एक और स्टैक यूज कर लूंगा। क्या कर लूंगा, एक और स्टैक यूज कर लूंगा।
क्योंकि स्टैक की हेल्प से इसको इंप्लीमेंट कर, कराना है। तो ये हो गया मेरा स्टैक टू। तो मैं क्या कह रहा हूं, इस एलिमेंट को निकालो यहां डाल दो, इसको निकालो यहां डाल दो। क्लियर? हाँ जी भैया, इस तरीके से। और फिर इसको भी निकालो और यहां डाल दो, इस तरीके से। क्लियर? हाँ जी भैया। अब वो सारे स्टैक टू के अंदर आ चुके हैं। हाँ जी भैया। अब मैं देख पा रहा हूं यहां पे कि यहां पे six thirteen fifteen six thirteen fifteen उसी ऑर्डर में रखा गया है। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मैं क्या कर सकता हूं, अगर उसे भी पॉप करने के लिए कहा है तो मैं स्टैक टू से क्या कर दूंगा, पॉप कर दूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया। और मेरा सिक्स प्रिंट हो जाएगा। अब मान लो मुझे ट्वेंटी पुश करने के लिए कहता है, ट्वेंटी पुश करने के लिए, तो पुश कौन से स्टैक में करूं, इसमें करूं या इसमें करूं, बताइए। मैंने कहा अगर मुझे ट्वेंटी पुश करने के लिए कहता है तो इस स्टैक में करूं या इस स्टैक में करूं, कैसे पता चलेगा? मुझे पता है जो स्टैक टू है, ठीक है, उसमें थर्टीन और फिफ्टीन, थर्टीन और फिफ्टीन रखा गया, ठीक है, उसके पहले वाले एलिमेंट। अगर मैं ट्वेंटी यहां पे डाल देता हूं, ठीक है, तो ऑर्डर डिस्टर्ब हो जाएगा। ऑर्डर क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा। ये थर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी, ये ट्वेंटी थर्टीन फिफ्टीन। मान लो उसके बाद ये मुझे एटीन पुश करने के लिए कहता है, तो ये ऑर्डर ही बिगड़ गया कि इसमें रखा हुआ एटीन ट्वेंटी थर्टीन फिफ्टीन, इसमें रखा थर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी एटीन। तो जब भी मैं पुश करवाऊंगा तो मैं स्टैक वन को यूज करूंगा। किसको? स्टैक वन को। वो कह रहा है ट्वेंटी को पुश करो, तो मैं स्टैक वन को यूज कर लूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया। फिर उसने कहा एटीन को पुश करो, एटीन को पुश कर दिया। क्लियर? हाँ जी भैया, कर दिया। अब वो कह रहा है पॉप करो, पॉप करो, तो मुझे पता है मुझे इस थर्टीन को हटाना है। किसको हटाना है? इस थर्टीन को, ठीक है। तो यहां से मैं सीधा स्टैक टू से पॉप करवाऊंगा। तो इस वाले स्टैक को मैं यूज करूंगा एज अ पुश ऑपरेशन, और इस वाले स्टैक को मैं यूज करूंगा एज अ पॉप ऑपरेशन। किसके लिए? Queue के लिए। ठीक, हाँ जी भैया। तो मैंने इस थर्टीन को बाहर निकाल दिया। वो कह रहा है पॉप करो, तो फिर गया मैं इस स्टैक में और इस फिफ्टीन वाले को पॉप करवा दिया और प्रिंट भी करवा दिया। क्लियर? वो कह रहा है फिर से पॉप करो, तो मैं इस वाले स्टैक को यूज कर रहा हूं पॉप के लिए। मैंने देखा यहां तो कुछ है ही नहीं, यहां तो कुछ है ही नहीं, लेकिन अभी भी मुझे पॉप कराने के लिए ट्वेंटी है, कैसे कराऊंगा? तो उस केस में क्या करूंगा, जैसे ये खाली हो जाएगा बोलूंगा जो स्टैक वन में जो एलिमेंट रखे उन्हें उठा के यहां रख दो। ठीक, हाँ जी भैया। तो पहले एटीन आ जाएगा और फिर ट्वेंटी आ जाएगा। क्लियर? हाँ जी भैया। तो उसमें कैसा था, ऊपर एटीन था, ट्वेंटी था, यहां रिवर्स ऑर्डर में आ गया। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मैं इस ट्वेंटी को करा सकता हूं प्रिंट या फिर पॉप। क्लियर? हाँ जी भैया। मान लो वो कह रहा है फिफ्टी को पुश करो, पुश के लिए इसको यूज करो, फिफ्टी एट को पुश करो, यहां डालो। कह रहा पॉप करो, पॉप के लिए यहां। क्लियर? हाँ जी भैया, क्लियर। फिर कह रहा है पॉप करो, मुझे पता है जैसे ही ये खाली हो गया तो इसके जितने भी एलिमेंट है उसको उठा के कहां ले आओ, यहां ले आओ, ऐसे।
अब अगर मुझे कहता है कि पॉप करो तो मैं 50 को पॉप करवा सकता हूं। क्लियर है ये? हाँ जी भैया क्लियर है, आराम से समझ आ रहा है? हाँ जी भैया आराम से समझ आ रहा है। देखो क्यों कुछ भी तगड़ी चीज नहीं है, कुछ भी तगड़ी चीज नहीं है। अगर आप इसको इमेजिन करोगे ना ऐसे, अगर वन टू थ्री फोर मेरे Queue के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, और इनको अगर मैं स्टैक के अंदर डाल दूं तो ये रिवर्स ऑर्डर में वहां चले जाते हैं। किसमें चले जाते हैं? रिवर्स ऑर्डर में। मैं चाहता हूं इसी ऑर्डर में रहे तो मैं इन सारे एलिमेंट को दूसरे स्टैक के अंदर डाल सकता हूं कि फोर थ्री टू वन। देखो ठीक, यहां से इसे पॉप कराया ये भी डिलीट हो जाएगा, इसको कराया तो ये हो जाएगा, इसको कराया ये हो जाएगा, इसको कराया ये हो जाएगा। इसलिए मैं पहले वाले स्टैक को यूज करूंगा पुश ऑपरेशन के लिए और दूसरे वाले स्टैक को यूज करूंगा पॉप ऑपरेशन के लिए। बस क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया। तो जब भी मुझे पुश करेगा तो मैं इस स्टैक के अंदर पुश कर रहा हूं, और जब मैं उसको जैसे ये खाली हो जाएगा तो उन सबको उठा के यहां डाल दो, बाकी कुछ नहीं करना। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं ये सारे ऑपरेशन। तो मेरी एम्प्टी की कंडीशन क्या होगी? सबसे पहले हम एम्प्टी वाले को देख लेते हैं कि मेरा Queue एम्प्टी है या नहीं है। वो कंडीशन कैसे पता चलेगी कि जब दोनों ही स्टैक खाली होंगे, जब दोनों ही स्टैक खाली होंगे तो मैं कह सकता हूं कि Queue एम्प्टी है। हाँ जी भैया। तो आ जाते हैं class queue stack integer S T one, हाँ जी भैया, स्टैक इंटीजर एस टी टू, दो स्टैक यूज कर लिए। क्लियर? हाँ जी भैया। सबसे पहले आ जाता हूं, इसका मुझे क्या कंस्ट्रक्टर बनाने की जरूरत है? नहीं है, छोड़ दो उसे। ठीक, सबसे पहले मैं देख लेता हूं एम्प्टी, क्या मेरा Queue एम्प्टी है? मैं सिंपल सा आंसर दे सकता हूं कि रिटर्न कर दो किसको, अगर मेरा स्टैक वन भी एम्प्टी है और स्टैक टू भी अगर एम्प्टी हुआ, अगर दोनों ही एम्प्टी होते तो मैं कह सकता हूं मेरी Queue एम्प्टी है। ठीक है, हाँ जी भैया, जब दोनों ही एम्प्टी होंगे। क्लियर है? ये भी एम्प्टी होना चाहिए, ये भी एम्प्टी होना चाहिए, तभी मैं कह सकता हूं मेरी Queue एम्प्टी है। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया, ये पॉइंट मुझे क्लियर है। अब इसके बाद क्या आएगा भैया? इसके बाद आएगा मेरा, ओह सॉरी, इसके बाद आएगा मेरा पुश ऑपरेशन। ठीक, हाँ जी भैया, चलो पुश ऑपरेशन देख लेते हैं। वॉइड पुश, वो कह रहा है इस इंटीजर एक्स को पुश करवा दो। कैसा दिखेगा पुश? पुश करवाते टाइम मैं क्या चेक करता हूं? क्या कुछ चेक करने की जरूरत है? नहीं भैया, मुझे क्या करना है, जो भी एलिमेंट आएगा उसको कहां पुश करवा दो, स्टैक वन में। कुछ इतनी सोचने की जरूरत नहीं है।
Stack one dot push X. Clear है? हाँ जी भैया क्लियर है, यहां तक क्लियर? हाँ जी भैया। अब अगर पॉप करना है तो पॉप जब मैं करूंगा तो उस एलिमेंट को मुझे रिटर्न करके भी देना है, ठीक। हाँ जी भैया, पॉप करते टाइम क्या चेक करना पड़ता है, कहीं मेरा स्टैक खाली तो नहीं है, ठीक है। अगर दोनों स्टैक अगर एम्प्टी हुए, मतलब मैं बोल सकता हूं अगर मेरी Queue एम्प्टी हुई तो मैं पॉप नहीं कर सकता। हाँ जी भैया, तो पहले वो कंडीशन चेक कर लूंगा, इफ एम्प्टी, अगर खाली हुए तो मैं रिटर्न हो जाऊंगा यहीं से, रिटर्न कर देना जीरो, जीरो आप रिटर्न कर सकते हो, क्लियर। उसने प्रॉब्लम में कहा है कि जीरो रिटर्न कर दो कि स्टैक के अंदर जो भी एलिमेंट है वो वन से नाइन के बीच के ही है, ठीक। तो रिटर्न जीरो कर दो, और एम्प्टी हुआ तो कुछ भी पॉप नहीं हो सकता, तो मैंने जीरो रिटर्न करा दिया। बाकी अगले केस में कि मतलब एलिमेंट प्रेजेंट है, एलिमेंट प्रेजेंट है, जब एलिमेंट प्रेजेंट है तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले मैं यहां चेक करूंगा किस पे, कि इफ जो स्टैक टू है अगर एम्प्टी नहीं है, पहले मैं स्टैक टू पे चेक कर लेता हूं ना। हाँ जी भैया, अगर स्टैक टू एम्प्टी नहीं हुआ, क्या बोल रहा हूं कि अगर स्टैक टू एम्प्टी नहीं हुआ, स्टैक टू के अंदर एलिमेंट है, पॉप कहां से कराता हूं, स्टैक टू से कराता हूं ना। हाँ जी भैया, वही मैं देख रहा हूं, ठीक। अगर स्टैक टू के अंदर एलिमेंट्स हैं तो मैं क्या करूंगा, एक इंटीजर एलिमेंट पकड़ूंगा, हाँ जी भैया, और उसमें स्टैक टू का टॉप डाल दूंगा, हाँ जी, और उसके बाद उसे पॉप कर दिया, हाँ जी भैया, और रिटर्न कर दिया इस एलिमेंट को। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर, इस तरीके से, ठीक। हाँ जी भैया, और एल्स में क्या होगा कि भैया स्टैक टू मेरा खाली है, ठीक। तो उस केस में क्या करता हूं, जब खाली होता है तो जो भी स्टैक वन के अंदर एलिमेंट है उन सबको पहले यहां डालो और उसके बाद क्या कराओ, पॉप कराओ। तो वही मैं यहां पे करने वाला हूं। एल्स में वाइल जब तक स्टैक वन एम्प्टी ना हो जाए, क्लियर? हाँ जी भैया, तो मैं क्या करता हूं, stack two dot push stack one का टॉप, क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया, और स्टैक वन से उसे पॉप कर लीजिए इस तरीके से। अब स्टैक टू के अंदर एलिमेंट आ चुका है, हाँ जी भैया, उसके टॉप को क्या करना है, रिटर्न करना है, तो वही मैं यहाँ पे करने वाला हूं। Integer element equal to stack two का टॉप, स्टैक टू से उसे पॉप कर लो और रिटर्न कर दो अपने एलिमेंट को जिसको आप पॉप करवाना चाहते हो, इस तरीके से। क्लियर है? पोस्ट पॉप क्लियर? हाँ जी भैया। अब अगला हमारा कौन सा, पीक वाला, कि मतलब Queue के फ्रंट में कौन सा रखा हुआ है, तो उसको कैसे इंप्लीमेंट करूंगा।
फ्रंट वाला। कैसे बताऊंगा? सबसे पहले मैं चेक करूंगा कि कहीं मेरी Queue एम्प्टी तो नहीं है। कैसे पता चलेगा? सीधा इस फंक्शन को कॉल लगा दूंगा if empty, तो रिटर्न कर दूंगा जीरो अगर खाली हुआ तो। क्लियर? बाकी केस में क्या करूंगा कि फ्रंट में कौन सा एलिमेंट रखा है उसमें सेम वही चीज फिर से लागू होने वाली है, जैसे मैंने किसमें करा था, पॉप ऑपरेशन में करा था। तो मुझे मुझे पता है जो मेरा टॉप एलिमेंट होगा वो किसके अंदर प्रेजेंट होगा, स्टैक टू के अंदर। क्लियर? हाँ जी भैया, मैंने क्या कहा, जब भी आप एलिमेंट इंसर्ट करवाते हो, ये छोड़ो, देखो इनको ना इमेजिन करना स्टार्ट करो। ये मेरा रहा, ये रहा मेरा Queue, ठीक। हाँ जी भैया, तो मैंने ये दो स्टैक दे रखे, मैं टू डाला टू यहां, थ्री डाला थ्री यहां, ठीक। मैंने बोला फाइव तो फाइव यहां, ठीक। मैंने कहा पॉप करो, तो पॉप मुझे पता है मुझे इसको हटाना है, तो उससे पहले इन सबको उठा के कहां लेके जाओ, यहां पे। क्लियर? हाँ जी भैया, तो मैं जब यहां आऊंगा तो मैं क्या बोलूंगा, इस टू को हटा दो। क्लियर? हाँ जी भैया। अब अगर मुझे पूछे कि पी का एलिमेंट कौन सा है, पी का एलिमेंट कौन सा है, तो वो पी का एलिमेंट मुझे कहां मिलेगा, जो भी स्टैक टू का टॉप होगा। क्लियर? हाँ जी भैया, तो वही मैं यहां पे देख रहा हूं, जैसे उसकी कंडीशन थी, इफ अगर स्टैक टू पहले तो एम्प्टी नहीं होना चाहिए, ठीक। हाँ जी भैया, अगर एम्प्टी नहीं है तो रिटर्न कर दो स्टैक टू का टॉप। क्लियर? एल्स में क्या है कि स्टैक टू एम्प्टी है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा कि स्टैक वन के सारे एलिमेंट्स को कहां उठा के ले आओ, स्टैक टू पे, कि वाइल स्टैक वन जब तक खाली ना हो जाए। सिंपली क्या करना है, stack top dot push stack one का टॉप और स्टैक वन से उसे पॉप कर लीजिए, और लास्ट में कर दूंगा रिटर्न स्टैक टू का टॉप। इस तरीके से मैंने पीक को भी इंप्लीमेंट कर दिया। तो बस हमें कुछ भी ऐसी कोई रॉकेट साइंस इसमें थी नहीं कि जो मुझे इंप्लीमेंट करनी पड़ती। एक बार और ड्राई रन करके आपको बता देता हूं हमने अपने कोड में किया क्या है। जब भी आपको इंप्लीमेंटेशन की बात होगी तो हमेशा आपको दो स्टैक चाहिए होंगे इंप्लीमेंट करने के लिए। हमें रीजनिंग पता चल चुकी है कि भैया ये क्यों है मेरे पास। हाँ जी भैया, अब मुझे क्या करना था कि भैया टू पुश करवाना है तो मैं एक स्टैक ले लूंगा, उसमें टू को डाल दूंगा। थ्री को पुश करवाना है, थ्री को उसके ऊपर, तो ये हो गया मेरा स्टैक वन। बोलेगा एट को पुश करो तो एट को पुश कर दिया। अब अगर मुझे कहेगा पॉप करने के लिए तो मुझे पता है कि किसको हटाना है, इस टू को हटाना है, तो टू अभी सबसे बॉटम में है, तो अगर उसको हटाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इन सारे एलिमेंट्स को अगले वाले स्टैक के अंदर लेके आओ, स्टैक टू के अंदर। क्लियर? हाँ जी भैया। तो अगर मैं इनको यहां लेके आ गया, ठीक, तो अब मैं इस टू को हटा सकता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया, क्लियर। अब अगर मुझे कहता है कि थर्टीन पुश करो तो थर्टीन को मैं स्टैक वन के अंदर पुश कर दूंगा। बोलेगा ट्वेंटी को पुश करो तो ट्वेंटी को यहां पुश कर दूंगा। बोलेगा पॉप करो तो पॉप कहां से करूंगा, यहां स्टैक टू से। क्लियर? बोलेगा पॉप करो, कहां से करूंगा, स्टैक टू से। बोलेगा पॉप करो, मैंने देखा स्टैक टू क्या है, खाली है, तो मैं जाऊंगा स्टैक वन पे देखूंगा, बोलूंगा अपने सारे एलिमेंट को मेरे अंदर डाल दीजिए, ऐसे करके। क्लियर? अब मैं यहां से पॉप कर सकता हूं। क्लियर ये? हाँ जी भैया। तो इस तरीके से जो मेरा सेकंड स्टैक है वो एज अ पॉप और फर्स्ट वाला एज अ पुश यूज होगा। I hope आपको ये लॉजिक क्लियर हो चुका होगा। अगर ये क्लियर है तो चलते हैं इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। अब हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, Implement queue using Stack. चलो इसको हम स्टार्ट करते हैं। इसमें मुझे पुश, पॉप, पीक और एम्प्टी इन सारी को सॉल्व करना है। तो एक काम करते हैं, इस एम्प्टी वाले को ऊपर लेके चलते हैं। आप ऊपर आ जाओ। ओके, देखो उन्होंने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर भी बना रखा है जो क्या है, एम्प्टी है। ठीक है, कुछ नहीं कर रहा है कंस्ट्रक्टर। ठीक है, डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर इन्होंने बना रखा जो कुछ कर नहीं रहा है। तो सबसे पहले हम इस एम्प्टी वाले को इंप्लीमेंट करते हैं। तो मुझे पता कैसे चलेगा कि भैया मेरी Queue एम्प्टी है या नहीं है? मैं दो स्टैक यूज कर रहा हूँ, एस वन और एस टू। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एस वन क्यों यूज हो रहा है पुश ऑपरेशन के लिए, और एस टू क्यों यूज हो रहा है पॉप ऑपरेशन के लिए। क्लियर? हाँ जी भैया। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूं। तो मुझे पता है कि अब मैं रिटर्न कर दूंगा अगर मेरा दोनों ही स्टैक अगर खाली हुए, ठीक है, स्टैक वन भी अगर एम्प्टी है एंड स्टैक टू भी अगर एम्प्टी है, तो मतलब Queue मेरी क्या होगी, खाली होगी। क्लियर है? हाँ जी भैया, क्लियर है। अब हम आते हैं वाइड पुश इंटीजर एक्स। ठीक, पुश ऑपरेशन किसमें होता है हमेशा भैया, पहले वाले स्टैक में, तो वही मैं यहां पे कर रहा हूं, S one dot push x. Clear? हाँ जी भैया। अब हम आते हैं अपने पॉप ऑपरेशन में। तो पॉप करने से पहले मुझे क्या करना पड़ता है, पहले कंडीशन मुझे चेक करनी पड़ेगी। क्या करनी पड़ेगी, कंडीशन चेक। अच्छा, मैंने एस वन एस टू ले रखा ना, चलो आप ले लेना अपने हिसाब से। ठीक, हाँ जी भैया, मैंने अपने एग्जांपल में S T one S T two लिया था, यहाँ पे मैंने एस वन एस टू ले लिया, उससे कोई इतना डिफरेंस आएगा नहीं, नाम ही चेंज है। ओके, अब हम आ जाते हैं पॉप ऑपरेशन में। मुझे अपने Queue से पॉप कराना है स्टैक की हेल्प से। तो सबसे पहले मुझे चेक करना पड़ेगा कहीं मेरी Queue खाली है या नहीं है। ठीक है, पहले एम्प्टी के लिए चेक कर लो। तो अगर एम्प्टी हुई Queue तो मैं एम्प्टी फंक्शन को कॉल कर लूंगा। हाँ जी भैया, अगर एम्प्टी होती है तो मैं यहीं से रिटर्न जीरो कर दूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया। एल्स if मुझे पता है पॉप ऑपरेशन मैं किससे करता हूं, पॉप ऑपरेशन भैया मैं स्टैक टू से करता हूं। ठीक, तो पहले मुझे चेक करना पड़ेगा कि स्टैक टू कहीं एम्प्टी तो नहीं है। ठीक है, हाँ जी भैया, अगर स्टैक टू एग्जिस्ट करता होगा तो मैं सीधा पॉप कर सकता हूं बिना किसी दिक्कत के। क्लियर? हाँ जी भैया। तो एक इंटीजर एलिमेंट ले लूंगा, हाँ जी भैया, उसमें लिख दूंगा एस टू का टॉप और एस टू से पॉप करवा दिया आराम से। हाँ जी भैया, और रिटर्न कर दिया इस एलिमेंट को।
I hope ये क्लियर होगा। हाँ जी भैया, ये पॉइंट मुझे क्लियर है। अब अगर क्या होगा एल्स में, एल्स कंडीशन क्या बोलेगी कि भैया स्टैक टू एम्प्टी है। जब स्टैक टू एम्प्टी होता है तो मैं क्या बोलता हूं, स्टैक वन में जितने भी एलिमेंट्स हैं सबको कहां डाल दो, स्टैक टू पे। तो वही मैं करने वाला हूं कि अब स्टैक वन को खाली कर दो और कहां डाल दो, स्टैक टू में। ठीक, हाँ जी भैया, तो स्टैक टू डॉट पुश क्या डाल दूंगा, स्टैक वन का टॉप, और उसके बाद उसको वहां से पॉप करा दूंगा, सिंपल सा। क्लियर? हाँ जी भैया, अब मुझे पता है स्टैक टू के अंदर एलिमेंट्स आ चुके हैं। इसके बाद मैं सिंपली ऊपर वाले कोड को कॉपी पेस्ट कर दूंगा, स्टैक टू के टॉप एलिमेंट को निकालूंगा, उसे पॉप करूंगा और रिटर्न यहां से करवा दूंगा। तो इस तरीके से हमने कौन सा ऑपरेशन एग्जीक्यूट किया है अपना, पॉप वाला। I hope clear होगा। अब हम बात करते हैं पीक एलिमेंट की। किसकी? पीक। पीक मतलब कि भैया Queue का फ्रंट में कौन सा एलिमेंट रखा गया है। क्लियर? हाँ जी भैया, वो उसकी इंफॉर्मेशन मुझे कहां से मिलेगी, मुझे स्टैक टू से मिल जाएगी। कैसे, वो देख लेते हैं। अब यहां पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बेसिक कंडीशन आप चेक कर लो कि कहीं आपका जो Queue है वो एम्प्टी तो नहीं है, है ना। हाँ जी भैया, तो पहले मैं वो चेक कर लेता हूं कि if empty, ठीक, रिटर्न कर दूंगा जीरो। क्लियर? हाँ जी भैया। अब उसके बाद एल्स if, अगर स्टैक टू एग्जिस्ट करता है, है ना, हाँ जी, अगर एम्प्टी नहीं है तो मुझे पता है रिटर्न कर दो किसको, एस टू के टॉप को। बहुत आसान है। हाँ जी भैया, और एल्स में क्या हो जाएगा, जो मैंने ऊपर कंडीशन लिखी थी कि स्टैक वन को खाली करो और उन सारे एलिमेंट को कहां डालो, स्टैक टू के अंदर, जो वहां पे करा था। ठीक, और उसके बाद मैं सिंपली रिटर्न करा दूंगा किसको, एस टू के टॉप को। आराम से हमने ये कोड एग्जीक्यूट कर दिया, रन करते हैं और ये हो चुका है अपना सबमिट। स्लो चल रहा है आज, और ये कोड हमारा सबमिट हो चुका है। आज तो हमारा कोड बहुत जल्दी जल्दी सबमिट हो रहा है। I hope आपको ये चमक गया होगा। अगर चमक गया तो नीचे कमेंट कर दो, अच्छे से चमक चुका है। चलो बढ़ते हैं वीडियो की ओर वापस। अब जो आप अब जो ऑपरेशन मैंने यहाँ पे अप्लाई किए थे उनकी Time Complexity कितनी होने वाली है, पुश ऑपरेशन की कितनी होगी, मैंने कहा वो ऑर्डर ऑफ वन ही होगी। पॉप की भी ऑर्डर ऑफ वन। मैं अगर पीक एलिमेंट की बात करूंगा उसकी भी ऑर्डर ऑफ वन और एम्प्टी की भी ऑर्डर ऑफ वन। भैया कैसे, हम क्या कर रहे हैं कि भैया जब मैं पुश करवा रहा था, जब मैं पुश करवा रहा था तो मैं इसके अंदर पुश करवा रहा था, मान लो मैंने थर्टीन, सेवनटीन, इलेवन, नाइनटीन, ठीक, और जब मैं पॉप करने की कोशिश कर रहा था, अब मैंने देखा भैया यहां तो कोई भी एलिमेंट नहीं रखा है, तो मैं क्या कर रहा हूं, इसके सारे एलिमेंट को उठा के यहां ला रहा हूं।
ठीक है, 19, 17, 11, 13, मान लो ऐसे यही कर रहा था ना, रिवर्स ऑर्डर में यहां लेके आ रहा था। हाँ जी भैया, भैया फिर आप इसको कैसे कर सकते हैं कि ऑर्डर ऑफ वन टाइम है पुश और पॉप। देखो on an average order of one ही होने वाले। देखो अगर आप इमेजिन करोगे, अब अगर नेक्स्ट ही मुझे पॉप ऑपरेशन करने के लिए कहता है तो मुझे सिर्फ इसको पॉप करना है, फिर इसको पॉप करना है, फिर इसको पॉप करना है, फिर इसको पॉप करना है। क्लियर? हाँ जी भैया। अब देखो बीच केस में कुछ ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे थर्टी एट इलेवन आ जाए। क्लियर? हाँ जी भैया। और मैंने इसको भी पॉप कर दिया, सब पॉप हो गए। अब अगर ये फिर से मुझे पॉप करने के लिए कहता है तो भैया उस टाइम पे क्या हो रहा है कि ये सारे एलिमेंट उठा के मैं यहां ले आ रहा हूं। ठीक, तो अगर मैं बात करूं तो हर एक ऑपरेशन, हर एक नंबर दो टाइम ले रहा है, दो टाइम, दो टाइम। एक बार वो पुश के अंदर था और एक बार पॉप के अंदर था, आया नहीं था। हाँ जी भैया, जब मैं पुश कर रहा था उसे तो एक बार वो यहां था, जब पॉप कर रहा हूं तो सारे एलिमेंट को यहां रखा होगा मैंने। हाँ जी भैया, तो हर एक एलिमेंट कितनी बार यूज हुआ है? दो बार। तो मैं बोल सकता हूं कि पुश पॉप दोनों क्या है, ऑर्डर ऑफ वन टाइम में एग्जीक्यूट हो रहे हैं। क्लियर है? हाँ जी भैया। चाहे मेरा पीक एलिमेंट ढूंढने के लिए गए उसमें भी सेम Time Complexity मेरी आने वाली है। I hope आपको क्लियर होगा। हाँ जी भैया, अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट प्रॉब्लम में। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रही है? Implement stack using Queue. कि भैया अब मुझे स्टैक को इंप्लीमेंट करना है Queue के हेल्प से। क्या कह रहा है? स्टैक को इंप्लीमेंट करके दिखाओ Queue के हेल्प से। मुझे पता है स्टैक को मैं इंप्लीमेंट कर सकता हूं एरे और लिंक लिस्ट के द्वारा। अब वो कह रहे हैं भैया Queue के हेल्प से इंप्लीमेंट करके दिखाओ, और ये ये ऑपरेशन उसे सपोर्ट करना चाहिए। ये एम्प्टी, पुश, पॉप, टॉप, ये चारों ऑपरेशन उसको सपोर्ट करने चाहिए। तो कैसे करवाओगे? मुझे पता है अगर मैं एक स्टैक ले लूं, ठीक, हाँ जी भैया, और इसको मुझे इंप्लीमेंट कराना है Queue के द्वारा। मैं कह रहा हूं इसके अंदर टेन पुश करो, तो टेन मैंने पुश कर दिया, क्लियर। तो Queue में वो कहीं यहां आ जाएगा, सिंपल है। हाँ जी भैया, मैंने कहा थर्टीन पुश करो स्टैक में, तो वो थर्टीन यहां पे आ जाएगा। मैं कह रहा फिफ्टी पुश करो, तो फिफ्टी यहां पे आ जाएगा Queue के अंदर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया स्टैक से पॉप करो, तो मुझे पता है इस फिफ्टी को मुझे क्या करना है, डिलीट मारना है। और यहां से किसको हटाना पड़ेगा, इस फिफ्टी को। कैसे हटा पाऊंगा? क्या कोई तरीका है इसे हटाने का? किसको? इस फिफ्टी को। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक और Queue की जरूरत पड़ेगी, जिसमें मैं क्या करूंगा, इस टेन और इस थर्टीन को डाल दूंगा। क्लियर? हाँ जी भैया। तो जब ये टेन और थर्टीन मैंने यहां डाल दिए तो यहां सिर्फ एक एलिमेंट बचा हुआ था। क्लियर? हाँ जी भैया। इसको अब मैं पॉप करवा सकता हूं कि भैया इसको आप हटा दीजिए और इसको रिटर्न कर दो, इसको यहां डालने की जरूरत नहीं है। क्लियर? हाँ जी भैया, इस तरीके से।
तो मैं देख पा रहा हूं टेन थर्टीन टेन थर्टीन, ठीक है। हाँ जी भैया, जो भी इसका रिवर्स ऑर्डर होगा थर्टीन टेन का, ठीक है, वो यहां प्रेजेंट होता है, होता नहीं होता। मैंने कहा जो इसका रिवर्स ऑर्डर है वो यहां प्रेजेंट है, थर्टीन टेन है या टेन थर्टीन है, क्लियर। अब अगर मैं फिफ्टीन डालता हूं तो फिफ्टीन को किस पे पुश कराऊं, इधर पुश कराऊं या इधर पुश कराऊं? मैंने कहा जिस Queue के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है वहां पुश करवाओ, क्लियर, ताकि एक पर्टिकुलर ऑर्डर फॉलो हो रहा होगा, ठीक। अगर मैं इसको बाहर निकालता हूं ना, हाँ जी, मैं देख रहा हूं टेन थर्टीन फिफ्टीन, टेन थर्टीन फिफ्टीन, अगर मैं ट्वेंटी डालता हूं तो ट्वेंटी यहां पे आ जाएगा, तो एक पर्टिकुलर ऑर्डर फॉलो हो रहा है, टेन थर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी, टेन थर्टीन फिफ्टीन ट्वेंटी। तो आप पुश कहां करवाओगे, जिस Queue के अंदर ऑलरेडी एलिमेंट प्रेजेंट होंगे वहां मैं पुश करवाऊंगा, क्लियर। तो मैं एक क्यू वन ले लेता हूं, एक क्यू टू ले लेता हूं। तो पुश के लिए मैंने बोल दिया जिस Queue में एलिमेंट्स होंगे उधर मैं पुश करवाऊंगा, ठीक, हाँ जी भैया, या फिर एग्जिस्ट करती हो, क्लियर। अब अगर मुझे कहेगा कि पॉप करवाओ, क्या कहेगा, पॉप करवाओ, मुझे पता है मुझे ट्वेंटी को हटाना है, और यहां से किसको हटाना है, इस ट्वेंटी को। ये ट्वेंटी कैसे हटेगा, पहले ये सारे एलिमेंट उठा के यहां लेके जाने पड़ेंगे कि टेन को भी, थर्टीन को भी और फिफ्टीन को भी, और फिर जाके मैं इस ट्वेंटी को क्या करा सकता हूं, पॉप करा सकता हूं कि भैया इसको हटा दो और इसको प्रिंट करवा दो, क्लियर। हाँ जी भैया, तो पॉप ऑपरेशन कब होगा, पॉप ऑपरेशन भी मुझे वही सेम चीज देखनी है कि जिस Queue के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट होंगे वहीं से मैं क्या करूंगा, पॉप करूंगा, क्लियर है। हाँ जी भैया, अब अगर मुझे कहता है कि भैया फाइव पुश करो, तो फाइव कहां पुश करूंगा, यहां पे। मैं कहूंगा सेवनटीन पुश करो, सेवनटीन कहां पुश करूंगा, यहां पे। कहेगा पॉप करो, तो पॉप कैसे करूंगा कि पहले इन सारे एलिमेंट को टेन, थर्टीन, फिफ्टीन और फाइव को इसमें लेके आ जाऊं, क्लियर। हाँ जी भैया, और फिर इस सेवनटीन को डिलीट मार दो या फिर पॉप आउट करा दो, बस, क्लियर। हाँ जी भैया, अब सेवनटीन हट चुका है। अब अगर मुझे कहता है कि अगले वाले को पॉप करो स्टैक से, कैसे करूंगा कि इन सारे एलिमेंट को यहां से लेके यहां तक को क्यू वन के अंदर लेके जाओ, सिंपल है, ठीक। हाँ जी भैया, अब इस फाइव को मैं क्या कर सकता हूं, पॉप करवा सकता हूं, तो ये पॉप हो गया। अब कह रहा है फिफ्टीन को पॉप करो, तो कौन सा वाले Queue में देखना है, जिस Queue के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है, इस Queue के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है, सिंपल। तो टेन थर्टीन को यहां लेके आओ, हाँ जी भैया, और किसको हटा दो, फिफ्टीन को हटा दो। अब अगर पुश करने के लिए कहता है तो पुश के केस में किधर कराना है, किधर कराना पुश, जहां एलिमेंट प्रेजेंट होंगे। तो टेन थर्टीन मान लो फिफ्टी पुश करने के लिए कहता है।
तो मतलब मुझे वो वाली Queue यूज करनी है जहां एलिमेंट प्रेजेंट है। पुश और पॉप वही होगा जिस Queue के अंदर एलिमेंट्स प्रेजेंट होंगे। क्लियर है? हाँ जी भैया, देखो ये लॉजिक में बैठ के बनाने पड़ते हैं कि मैं कैसे इंप्लीमेंट करा सकता हूं। तो मैंने इसको इस तरीके से इंप्लीमेंट कराया, आप अपने तरीके से भी करा सकते हो अपनी सोच से। क्लियर है? हाँ जी भैया, तो जो भी पुश पॉप होंगे इसमें, ठीक है, इसमें ऐसा अलग अलग नहीं है कि ये पुश के लिए पॉप के लिए, मैंने एक ही के अंदर कर दिया कि जिस Queue के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है मैं उसी में पुश पॉप कर रहा हूं। क्लियर? हाँ जी भैया, इंप्लीमेंट कर सकता हूं क्या इसको इंप्लीमेंट कर सकता हूं? हाँ जी भैया कर सकते हैं। क्लास स्टैक लिख देता हूं, क्या चाहिए होगा, Queue इंट Q1, हाँ जी भैया, Queue इंट Q2, ठीक, हाँ जी भैया, और यहां पे पब्लिक कंस्ट्रक्टर बनाने की कुछ जरूरत है नहीं, ठीक, हाँ जी भैया। अब मैं यहां पे आ जाता हूं, सबसे पहले मैं एम्प्टी वाले को देख लेता हूं, कहीं मेरा स्टैक एम्प्टी है, चेक कर सकता हूं। एम्प्टी वाला कैसे चेक करूंगा? एम्प्टी वाला जब Q1 Q2 दोनों खाली होंगी तो मैं, मुझे पता कि स्टैक खाली है। क्लियर? हाँ जी भैया, तो मैं बोल सकता हूं कि रिटर्न कर दो किसको, अगर Q1 भी एम्प्टी हुआ एंड Q2 भी एम्प्टी हुआ, तभी मैं कह सकता हूं मेरा स्टैक क्या है, खाली है। क्लियर? हाँ जी भैया। अब आ जाते हैं हम पुश ऑपरेशन में। Void push integer x. Push कैसे करवाता हूं, पुश कैसे करवाऊंगा? देखो पुश की कुछ कंडीशन होगी, एक होगी मेरी इनिशियल कंडीशन। इनिशियली क्या होगा कि किसी के अंदर भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है। मैंने क्या कहा था, पुश मैं वहां करवाऊंगा जहां Queue एग्जिस्ट करती होगी, है ना, जहां Queue एग्जिस्ट करती होगी, पर इनिशियली दोनों एग्जिस्ट नहीं करती। क्लियर? हाँ जी भैया, तो इस केस को मुझे देखना पड़ेगा कि इफ एम्प्टी है, अगर स्टैक एम्प्टी है, ठीक, हाँ जी भैया, तो मैं Q1 और Q2 में से किसी को भी सेलेक्ट कर सकता हूं। मान लो मैंने Q1 को सेलेक्ट कर दिया, Q1 dot push x। Clear? हाँ जी भैया, ये कौन सी कंडीशन हो गई कि जब दोनों ही खाली है, जब दोनों ही खाली है, ठीक। अदर वाले केस में क्या होगा, एल्स इफ अगर दोनों में से एक में एलिमेंट है तो मैं किसमें जाऊंगा? मान लो अगर आपकी Q1 खाली है, अगर आपकी Q1 खाली है तो आप किसमें जाओगे? इसको एम्प्टी को कुछ चेंज करूं, हाँ चलो ये सही है। अगर मेरा Q1 एम्प्टी है तो एलिमेंट किसमें प्रेजेंट होंगे, Q2 में। हाँ जी भैया, तो Q2 के अंदर मैं पुश करवा दूंगा, Q2 dot push x। Clear? हाँ जी भैया। और एल्स में कौन खाली होगा, एल्स में कौन खाली होगा, कि एल्स में मैं कह सकता हूं कि भैया Q2 खाली है, जब Q2 खाली है तो कहां पुश कराऊंगा, Q1 में।
आई होप ये क्लियर होगा। हाँ जी भैया, अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट ऑपरेशन में। कौन सा वाला? पॉप वाला। ये हो गया मेरा इंट पॉप, जो भी पॉप कर रहे हो उसे रिटर्न करके दो। पॉप में भी पहले वही कंडीशन चेक कर लूंगा, कहीं स्टैक खाली तो नहीं है। स्टैक खाली होने की कंडीशन मैं चेक कर सकता हूं इफ एम्प्टी, ये मुझे आंसर लाके दे देगा। ठीक, हाँ जी भैया, अगर खाली हुई तो रिटर्न जीरो कर दो कि भैया आंसर नहीं मिल सकता। क्लियर? हाँ जी भैया, नहीं तो अगला केस एल्स इफ, अगर मेरी कौन एम्प्टी है, अगर Q1 एम्प्टी है, अगर Q1 एम्प्टी है तो मुझे पता है एलिमेंट कहां प्रेजेंट होंगे, Q2 में, है ना। जो मेरी सेकंड Queue है उसके अंदर क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे, है ना। तो मैं क्या करता हूं, सेकंड Queue के सारे एलिमेंट को Q1 के अंदर ले आओ और सिर्फ लास्ट एलिमेंट को छोड़ देना, यही तो करता था। हाँ जी, मान लो मेरे पास ऐसे करके एलिमेंट प्रेजेंट है, ऐसे करके मान लो, ठीक है, मैंने कहा Q1 एम्प्टी है, ठीक, तो मुझे पता है Q2 के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है, तो मैं क्या करता हूं, 2 और 3 को Q1 में लेके आता हूं, ठीक, यहां सिर्फ एक ही एलिमेंट छोड़ना, ठीक, और उसके बाद मैं इसको पॉप करवा देता हूं। ये तो करता हूं। हाँ जी भैया, इस फोर को तो हटाना पड़ता है मुझे, हाँ जी, वही मैं यहाँ पे करने वाला हूं। अगर Q1 एम्प्टी है तो मैं लिख देता हूं कि while Q2 डॉट साइज जब तक ग्रेटर देन 1 है, तो क्या करूंगा, Q1 डॉट पुश, किसको पुश कराना है, Q2 के फ्रंट को, और फिर पॉप करते जाओ। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया क्लियर है। अब जैसे ही साइज 1 बन गया किसका, Q2 का, तो मुझे पता है इसी को मुझे रिटर्न करवाना है, तो मैं लिख दूंगा इंटीजर एलिमेंट Q2 का फ्रंट और Q2 से उसे पॉप कर लूंगा और रिटर्न करवा दूंगा इस एलिमेंट को। क्लियर है? क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया, ये पॉइंट मुझे अच्छे से क्लियर है कि ये कैसे इंप्लीमेंट हो रहा है। अब एल्स में क्या हो जाएगा, अब लास्ट कंडीशन एल्स बचेगी। हाँ जी भैया, एल्स में क्या होगा कि भैया मेरा कौन एम्प्टी है, Q2 एम्प्टी है। अभी Q, Q1 एम्प्टी था, अब Q2 एम्प्टी हो सकता है। जब Q2 एम्प्टी होता है तो मैं क्या बोलता हूं कि Q1 के जितने भी एलिमेंट है सबको कहां लेके आता हूं, Q2 में, सिर्फ एक एलिमेंट को छोड़ के, ठीक, जो लास्ट में है। तो वही मैं यहां पे करने वाला हूं कि while Q1 डॉट साइज जब तक ग्रेटर देन 1 है, ठीक, हाँ जी भैया, उसे Q2 के अंदर पुश करते जाओ, किसको, Q1 के फ्रंट को। क्लियर है? हाँ जी भैया, और Q1 से उसे पॉप कर दो। आसान है, हाँ भैया आसान है। उसके बाद जैसे Q1 में एक एलिमेंट बचा है मैंने लिख दिया Q1 का फ्रंट और Q1 से उसे पॉप कर दो और रिटर्न कर दो इस एलिमेंट को। बहुत आसान काम है, बहुत ही आसान काम। क्लियर है पॉइंट भी? हाँ जी भैया, ये पॉइंट भी क्लियर है। अब लास्ट ऑपरेशन मेरा क्या बचा है कि भैया स्टैक के टॉप एलिमेंट को ढूंढना। तो एक काम करते हैं, Code Part पे चलते हैं और वही इस पूरे प्रोसेस को इंप्लीमेंट करके देखते हैं। अब हमारी नेक्स्ट प्रॉब्लम है Implement Stack Using Queue। अब मुझे स्टैक को इंप्लीमेंट करना है Queue के हेल्प से, तो कैसे कर सकते हैं पहले वो देख लेते हैं। पहले हम कंडीशन चेक कर लेंगे कि कहीं मेरा स्टैक एम्प्टी तो नहीं है। उसके लिए क्या देखना पड़ेगा, अगर Q1 Q2 दोनों एम्प्टी हुए तो मतलब मेरा स्टैक भी एम्प्टी है, तो वही मैं यहाँ पे रिटर्न करा दूंगा। अगर मेरा Q1 भी एम्प्टी हुआ एंड Q2 भी एम्प्टी हुआ तो मतलब मेरा स्टैक एम्प्टी है। क्लियर? हाँ जी भैया। अब हमारा आता है अपने पुश ऑपरेशन में। जब मुझे पुश करवाना होता है तो जब पुश करवाता हूं तो सबसे पहले क्या देखता हूं, मुझे सबसे पहला कंडीशन ये चेक करना पड़ता है कि कहीं मेरे दोनों ही दोनों खाली तो नहीं है, Q1 Q2 दोनों ही अगर खाली हुए, है ना। हाँ जी भैया, स्टार्टिंग बेस कंडीशन क्या होगी कि भैया Q1 भी खाली है और Q2 भी खाली है, ठीक है। हाँ जी भैया, जब दोनों खाली होंगे तो उसकी कंडीशन कैसी होगी, मैं सिंपली चेक कर लूंगा if empty, अगर खाली हुए तो उस केस में मैं सिंपली बोलूंगा Q1 के अंदर पुश कर दो x को। क्लियर? हाँ जी भैया। अब मान लो खाली नहीं है, अब मान लो खाली नहीं है, ठीक है, Q1 और Q2 में से किसी के अंदर एलिमेंट प्रेजेंट है, मुझे पता है या तो Q1 के अंदर प्रेजेंट होंगे या Q2 के अंदर प्रेजेंट होंगे, तो जिसके अंदर, जिस Q में एलिमेंट होगा उसी में पुश होगा। क्लियर? हाँ जी भैया, वो कंडीशन मैं यहां पे चेक कर लेता हूं। एल्स if अगर मेरा Q1 empty होता है, ठीक, हाँ जी भैया, तो मुझे पता है कि Q2 के अंदर पुश कर दो x को। क्लियर? और एल्स में उसका उल्टा कि Q1 के अंदर पुश कर दो x को। इस तरीके से मैंने इसको इंप्लीमेंट किया। क्लियर? हाँ जी भैया, अगर Q1 खाली होता तो Q2 के अंदर डालो, अगर Q2 खाली है तो Q1 के अंदर डालो। इस तरीके से मेरा पुश ऑपरेशन काम किया। अब हम आते हैं अपने पॉप ऑपरेशन में। पॉप ऑपरेशन क्या है कि जो भी एलिमेंट आप पॉप करोगे उससे मुझे रिटर्न करके भी देना है। क्लियर? हाँ जी भैया, तो सबसे पहले मैं क्या कंडीशन चेक कर लूंगा, कहीं मेरा स्टैक खाली तो नहीं है। क्लियर? हाँ जी भैया, if empty तो रिटर्न जीरो। क्लियर? हाँ जी भैया, ये तो मैंने देख लिया बेस कंडीशन। अब मुझे अपने एलिमेंट को पॉप कराना है, कहां से पॉप होगा मुझे पता Q1 और Q2 में से एक के अंदर ही एलिमेंट प्रेजेंट होगा और जो उसमें लास्ट वाला एलिमेंट होगा उसी को मुझे क्या कराना है, पॉप करवाना है। क्लियर? हाँ जी भैया, तो यहीं पे मैं देख लूंगा कि एल्स if अगर Q1 empty है, ठीक, तो मुझे पता है Q2 के अंदर एलिमेंट्स प्रेजेंट है और जो उसका लास्ट वाला एलिमेंट है उसी को मुझे रिटर्न करवाना है। तो यहां पे मैं कंडीशन लिख देता हूं कि वाइल Q two dot जो साइज है जब तक ग्रेटर देन वन है, ये ये क्या बोलेगा, Q1 के अंदर पुश करवा दो, किसको, Q2 के फ्रंट को, सिंपल सा है। हाँ जी भैया, और उसके बाद Q1 से उसे, Q2 से उसे पॉप कर दो, क्लियर। हाँ जी भैया, जब मैंने ये ऑपरेशन एग्जीक्यूट कर दिया, अब मुझे पता है इसको मुझे रिटर्न भी करवाना है, तो इंटीजर एलिमेंट इक्वल टू किसके अंदर है, Q2 के फ्रंट के अंदर जो लास्ट एलिमेंट है, ठीक। हाँ जी भैया, ये मैंने ले लिया। अब Q2 से उसे पॉप करवा दो, Q2 dot pop, और रिटर्न करवा दो अपने एलिमेंट को, सिंपल है। हाँ जी भैया, सिंपल है। और एल्स में हो जाएगा कि भाई अभी मुझे पता है Q1 empty था, अब Q2 empty हो सकता है, तो इसी कोड को कॉपी कर लेते हैं और Q1 की जगह Q2 लिख देते हैं, Q2 की जगह Q1 लिख देते हैं। बात वही होगी क्या, जब क्या होगा, जब मेरा Q2 खाली होगा, जब Q2 खाली होगा तो क्या बोलेगा कि Q1 का साइज जब तक ग्रेटर देन वन है तो Q2 के अंदर पुश कर दो Q1 का फ्रंट, Q2 की जगह बस Q1 कर दो, उसका रिवर्स कंडीशन, टू की जगह वन, टू की जगह वन, इस तरीके से इंप्लीमेंट कर दो। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी भैया, क्लियर है। अब हम आ जाते हैं टॉप एलिमेंट, किसमें, टॉप एलिमेंट, कि टॉप एलिमेंट कहां पे रखा है, टॉप क्या हम ढूंढ सकते हैं, मैं किसकी बात कर रहा हूं, टॉप, स्टैक का टॉप। स्टैक का टॉप के लिए भी सेम कंडीशन हो सकती है, है ना, क्या पता स्टैक खाली हो, अगर खाली हुआ तो मैं लिख दूंगा if empty, ठीक। हाँ जी भैया, तो रिटर्न जीरो, क्लियर। हाँ जी भैया, अगर खाली नहीं है या तो Q1 भरा होगा या फिर Q2 भरा होगा, एक टाइम पे एक ही भरा होगा, ठीक। हाँ जी, तो वही मैं यहां पे लिख देता हूं एल्स if, अगर Q1 empty आता है तो मुझे पता है Q2 के अंदर वो एलिमेंट्स प्रेजेंट है, और वो कहां पे प्रेजेंट है, लास्ट में, तो मैं यहां पे सीधा लिख सकता हूं रिटर्न Q2 का बैक वाला, क्लियर, क्योंकि फ्रंट बैक से मैं लास्ट वाले एलिमेंट को भेज सकता हूं, क्योंकि पॉप तो मुझे कराना नहीं है। हाँ जी, और एल्स में रिटर्न Q1 का बैक। रन करते हैं, सबमिट किया और हमारा कोड सक्सेसफुली सबमिट हो गया। आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट चमक चुका है। अब ये जो कोड मैंने लिखा है इसको अभी हम और भी ज्यादा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। वीडियो की ओर बढ़ते हैं वापस। अब आई होप आज की वीडियो में आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा, नई नई लर्निंग आपको इंट्रोड्यूस हुई होंगी। अब आपका होमवर्क यही है कि भैया जो हमने लास्ट प्रॉब्लम करी थी कि अगर मुझे स्टैक को इंप्लीमेंट करना है Queue की हेल्प से, तो मैं क्या मैं उसको सिंगल Queue की हेल्प से सॉल्व कर सकता हूं। थोड़ा सा सोचना, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। मिलता हूं आपको किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।